Hello friends, welcome to Unacademy's online learning platform. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE प्रीलिम्स के लिए जो क्रैश कोर्स है हमारा, उस क्रैश कोर्स की सीरीज में आज हम Ancient History का पहला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, prehistoric period. सो आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा, उन्होंने अगर पिछला स्ट्रेटजी वाला टॉपिक नहीं देखा है, so make sure ancient history को टैकल करने के लिए हमें क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, उस स्ट्रेटजी वाले टॉपिक को आप जरूर देखें। The concept है चैनल का नाम, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और आगे आने वाली वीडियोस के साथ आप थॉरली जुड़े रहें। सो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सबसे पहले अबाउट my self, मेरा नाम है Vishal Chauhan. If you don't know, छह साल से ज़्यादा मुझे पढ़ाने का एक्सपीरियंस है। हिस्ट्री में आपको UPSC CSE के लिए पढ़ाऊंगा और अगर आप इस सेशन, पिछले सेशंस या आगे आने वाले सेशंस के लिए पीडीएफ अगर पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर मेरा चैनल है Chauhan underscore sir underscore history, उस चैनल को आप जो है वो सब्सक्राइब करें और उस चैनल पर आपको सभी पीडीएफ्स मिल जाएंगी टेलीग्राम पर, राइट। उसके अलावा अगर आप जुड़ना चाहते हैं Unacademy के Subscription प्लान्स के साथ, सो आइकॉनिक और प्लस Subscription प्लान्स जो है वो Unacademy आपके लिए लेकर आया है, जिसमें इंडिया के टॉप मेंटर्स आपको UPSC CSE के लिए preparation करवाएंगे। और अगर आप थर्टी फर्स्ट मार्च तक अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो जुलाई 2022 यानी thirty first July 2022, that is sixteen months तक आपके पास Subscription रहने वाला है। और अगर आप कोड मेरा यूज करेंगे Chauhan underscore sir underscore history, तो आप अपने फेवरेट सर को सपोर्ट करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपने फेवरेट सर को सपोर्ट करें, सो आप Chauhan underscore sir underscore history code को जरूर यूज करेंगे, राइट। उसके अलावा जैसे कि मैंने कहा कि plus as well as iconic subscription plans available है, जिसमें आइकॉनिक प्लान्स में ऑब्वियसली आपको personal guidance, test analysis, expert guidance, study material, study planner, ये सारे जो हैं वो एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे। So make sure you subscribe to Unacademy's iconic plans using my code Chauhan underscore sir underscore history. उसके अलावा Unacademy आपके लिए लाया है path finder test series for UPSC prelims, और जिसको आप अवेल कर सकते हैं Unacademy की लर्निंग एप्लीकेशन पर मेरा कोड यूज करके Chauhan underscore sir underscore history. अगर आप चाहते हैं आप अपने फेवरेट सर चौहान सर को सपोर्ट करें तो, राइट। सो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हमें क्या पढ़ना है? आज हमें पढ़नी है prehistoric history, right. So मैंने आपको जो स्ट्रेटजी वाला टॉपिक था उसमें मैंने आपको बताया था कि 2012 के बाद UPSC ने अभी तक prehistoric period से प्रीलिम्स में सवाल नहीं पूछा है, ठीक है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि नहीं पूछ सकती, क्योंकि 2012 से पहले प्रीलिम्स ने धूमधाम से प्रीलिम्स में सवाल पूछा गया है। किसका? Prehistoric हिस्ट्री का, ठीक है। तो हमें प्री हिस्टोरिक हिस्ट्री हमारे लिए पढ़नी बहुत ज़रूरी हो जाती है। और जिसमें मैंने आपको स्ट्रेटजी में बताया था हमें इंपॉर्टेंट फोकस कहाँ करना है, साइट्स और उन साइट्स में क्या-क्या मिला है। तो palaeolithic, mesolithic, neolithic, chalcolithic, iron age की साइट्स कहाँ कहाँ हैं भारत में और उन साइट्स में हमें क्या-क्या आर्कियोलॉजिकल पीस ऑफ एविडेंसेस हमें क्या-क्या देखने को मिले हैं, टूल्स क्या देखने को मिले हैं, different different type of stone tools क्या हैं। तो ये मैंने आपको स्ट्रेटजी वाले टॉपिक में समझाया था, आज हम डिटेल में पढ़ते हैं, राइट। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए टॉपिक का नाम रखा है मैंने प्री हिस्ट्री, लेकिन हम प्री हिस्ट्री में क्या-क्या पढ़ेंगे आज, स्टोन एज को पढ़ेंगे बेसिकली, ठीक है। तो स्टोन एज को कितने हिस्सों में बांटा जा सकता है, पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, चालकोलिथिक, ठीक है। और स्टोन एज कौन सा इतिहास है, है ना, कौन सा पीरियड है इतिहास का स्टोन एज। सो आज मैं आपको धीरे-धीरे पूरा डिटेल में समझाऊंगा। अगर आपको स्टोन एज समझ नहीं आता था अभी तक, तो आज का सेशन आप अगर पूरा पढ़ लेंगे मेरा, तो स्टोन एज से रिलेटेड कोई भी सवाल, किसी भी तरीके का सवाल अगर कमीशन पूछे, कोई राज्य का कमीशन का पेपर आप दे रहे हो, है ना, स्टेट पीसीएस का अगर आप पेपर दे रहे हो, या उसके अलावा और भी कोई भी सबऑर्डिनेट लेवल का अगर आप एग्जामिनेशन दे रहे हैं, एक भी क्वेश्चन आप मिस नहीं करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्री हिस्ट्री में सबसे पहले हम पॉइंट जो पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं हमारी अर्थ जो है वो कब बनी थी। सो 4600 मिलियन ईयर्स अगो हमारी अर्थ जो है वो अस्तित्व में आई थी, जिसे आप 4.6 बिलियन ईयर्स अगो भी कह सकते हैं, ठीक है, या उसके अलावा आप इसे 460 करोड़ साल पहले भी कह सकते हैं, ठीक है। So historical evolution of earth, so यहां पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है ये, कीवर्ड और की फ्रेजेस। देखिए पूरे सेशन में मैं छोटी-छोटी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट बताता चला जाऊंगा। कीवर्ड्स और की फ्रेजेस का खेल है सारा, क्योंकि प्री, जैसे कि मैंने कहा ना, प्री क्या है, क्वालिफाइंग नेचर का है, असल लड़ाई है मेंस की। तो कीवर्ड्स और की फ्रेजेस पर ध्यान देना है। देखिएगा, historical evolution of earth 4.6 billion year ago, that means धरती जैसे ही बनी तभी से इवॉल्व कर रही है, और एवोल्यूशन का प्रोसेस 4.6 बिलियन ईयर्स अगो यानी 460 करोड़ सालों से लगातार चल रहा है धरती का। यानी धरती पहले आग का गोला था, फिर वो आग का गोला धीरे धीरे ठंडा होता गया तो उसके ऊपर मलाई जम गई, क्रस्ट जम गया, वो क्रस्ट जो है वो धीरे धीरे उसमें क्रैक्स आए तो गैसेस बाहर निकली, गैसेस बाहर निकली तो बादल बने, बहुत भयंकर बारिश हुई कई लाखों करोड़ों सालों तक, उससे ओशियंस बन गए, फिर ओशियंस में से लावा निकलता गया तो आइलैंड्स और महाद्वीप डेवलप हो गए, और फिर वो प्लेट्स मूव करती गई तो आज प्रेजेंट डे कॉन्टिनेंट्स एस्टेब्लिश्ड है।
तो जब मैं ये पूरी सीरीज खत्म करूंगा और जब हम प्री दे देंगे, प्री में जब हम बैठ जाएंगे और प्री को जब हम सक्सेसफुली क्लियर कर लेंगे तो मेंस के लिए तैयारी करेंगे हम, यानी जुलाई से हम मेंस के लिए प्रिपेयर करेंगे। और मेंस में मैं आपको ज्योग्राफी, ज्योग्राफी वाला पार्ट भी पूरा करवाऊंगा जी एस वन का, जिसमें मैं आपको अर्थ का कैसे, अर्थ कैसे बनी फ्रॉम द वेरी ओरिजिन से आपको पढ़ाऊंगा, बिग बैंग से, ठीक है, या और जितनी भी थ्योरीज है उन सबको एक्सप्लोर करेंगे। तो हिस्ट्री वाला पार्ट भी, हिस्ट्री के अलावा मैं ज्योग्राफी वाला पार्ट भी आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा। तो पहला फैक्ट हमारे पास आ गया, अर्थ 460 करोड़ साल पुरानी है और कंटिन्यूसली इवॉल्व हो रही है, ठीक है, जिसमें हमें पढ़ना है इंसान की हिस्ट्री को, और इंसान भी कहाँ के, भारतीय उपमहाद्वीप और फिर यानी कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट के इंसान, और फिर इंडिया एज अ रिपब्लिक के जो ह्यूमन है उनके इतिहास को पढ़ना है हमें, है ना, समझ रहे हैं आप। एंशिएंट से लेकर प्री हिस्ट्री से लेकर प्रोटो हिस्ट्री से लेकर एंशिएंट, अर्ली मेडिवल, मेडिवल और मॉडर्न और कंटेम्प्ररी। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the history of earth has been divided into number of major divisions called eras. अब देखिए अर्थ की सरफेस के ऊपर क्या हो रहा है और अर्थ की सरफेस के नीचे क्या क्या मूवमेंट्स हो रही हैं, क्या चेंजेस हो रहे हैं, उनको स्टडी जो करते हैं उन साइंटिस्ट को कहते हैं जियोलॉजिस्ट, राइट। और जियोलॉजिस्ट ने अर्थ की ये पूरी लाइफ 4.6 बिलियन ईयर्स की जो लाइफ है इसको जियोलॉजिकल टाइम स्केल में बांट दिया है, और उन जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अकॉर्डिंग अर्थ को, अर्थ का ये जो पूरा 460 करोड़ साल का जो हिस्ट्री है इसको एराज में बांट दिया गया है, ठीक है। तो ऐसे कितने हैं, ऐसे नंबर ऑफ एराज हैं। ये eras, these eras are further sub divided into periods. तो एराज जो है वो पीरियड में डिवाइड है। अब देखिए ये जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल वाला जो फंडा है ये भी मैं आपको ज्योग्राफी में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, जियोलॉजिकल टाइम स्केल क्या है, लेकिन हमें बिल्कुल बेसिक पॉइंट उठाने हैं जो आज के हमारे सेशन के साथ रेलेवेंट है, right. The modern periods are further divided into epochs. तो ये पीरियड बटे हुए हैं किसमें, एपॉक्स में, और जो करंट और जो लेटेस्ट एपॉक्स हैं, लेटेस्ट 2 मिलियन ईयर्स के जो एपॉक्स हैं उनके साथ हमें कंसर्न रहना है। The 2 million old epoch called Pleistocene of the Cenozoic era, the era of modern life, witnessed the origin of human life approximately 35 million years ago. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए एरा, एरा बटे हुए हैं पीरियड्स, और प्रेजेंट जो मतलब लेटेस्ट जो पीरियड है वो बटे हुए हैं एपॉक्स में। एपॉक्स में भी जो 20 लाख साल वाला पुराना जो एपॉक है यानी प्लाइस्टोसीन, प्लाइस्टोसीन एपॉक में जो है वो हमें समझना है कि किस तरह जो होमोजीनस है उसमें डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज इवॉल्व करती हुई फाइनली हमें होमो सेपियंस सेपियंस मिला है।
ठीक है। सो आएंगे प्लाइस्टोसीन वाला पार्ट आपको कराऊंगा, लेकिन यहां पर देखिए इधर दे रखा है human life approximately 35 million years. So 35 million years पहले, मिलियन ईयर्स अगो ह्यूमन इंसान नहीं था, ठीक है, होमोसेपियन सेपियन नहीं था, प्रोटो ह्यूमन थे, यानी आदि मानव थे, और खास तौर पे एंथ्रोपॉइड थे। अभी एंथ्रोपॉइड एप से धीरे धीरे जो है वो डेवलप हुए हैं हमारे मॉडर्न डे जो हमारा मैन है, right, upright walking modern day man जो है। तो ये सब कहानी शुरू हुई है 35 मिलियन ईयर्स अगो, और उससे पहले जो है वो वानरों की ही, मतलब वानर ही थे धीरे धीरे, समझ रहे हैं आप। और क्योंकि ये जो सेजोनोइक एरा है इसको मॉडर्न लाइफ का एरा कहा गया है, इस एरा में मैमल की लाइफ डेवलप हुई है और धीरे धीरे मैमल्स में से वानर, समझ रहे हैं आप, जो एप्स हैं वो डेवलप हुए हैं, और एप्स जो है वो इवॉल्व होते हुए होमोसेपियन सेपियंस में बदले, जो कि प्रेजेंट डे हम हैं, modern man, right. The most recent epoch की बात करें तो अभी होलोसीन चल रहा है, 12,000 साल पहले शुरू हुआ था Holocene. Experience the modern man domination and domestication of plants. Holocene में क्या देखा हमने कि जो मॉडर्न मैन है उसने पूरी दुनिया की सभी स्पीशीज को अपने हिसाब से कंट्रोल करना, यानी नेचर में बदलाव लाना शुरू किया। उसने प्लांट्स को डोमेस्टिकेट किया, उसने एनिमल्स को डोमेस्टिकेट किया। सो हम ये आज पूरा प्रोसेस समझेंगे कि ये प्लाइस्टोसीन से होलोसीन में चेंज क्यों आया, ठीक है। सो ये सबसे पहले आप देखिए, ये है हमारा जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जिसमें आप देख रहे हैं ये एरा है। एरा कौन कौन से हैं? सेनोजोइक, मीजोजोइक, पेलियोजोइक और प्री कैम्ब्रियन। ये आपके चार एराज हैं। ये चार एरा फर्दर पीरियड में बटे हुए हैं। पीरियड कौन कौन से हैं? Quaternary, tertiary, Cretaceous, Jurassic, Triassic और उससे पहले ये सब एराज। ये मैं आपको बताऊंगा, ज्योग्राफी जो आपको कराऊंगा तब डिटेल में समझाऊंगा क्या है। ये पीरियड्स फर्दर बटे हुए हैं इपॉक्स में, जिसमें से लेटेस्ट होलोसीन चल रहा है और इंसान डेवलप हुआ है किसमें? प्लाइस्टोसीन से। प्लाइस्टोसीन से जो है वो होमोजीनस डेवलप होना शुरू हुआ है, जो कि आपका 2 मिलियन ईयर्स यानी 20 लाख साल के आसपास जो है वो डेवलप होना शुरू हुआ। और यहाँ से हमें होमोसेपियंस और मॉडर्न मैन जो है वो डेवलप होता नजर आएगा, यानी कि क्वाटरनरी पीरियड और होलोसीन इपॉक। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सवाल बन सकता है, ठीक है। आगे देखिए, सो प्री हिस्टोरिक मैन के बारे में बात करते हैं सबसे पहले तो, कि सबसे पहला मानव या मानव जैसा दिखने वाला जानवर कब डेवलप हुआ। तो सबसे पहला जिसको आप सबसे वानरों में, है ना, जान जो पुराने मैमल्स हैं जिससे धीरे धीरे इंसान डेवलप हुआ, तो जो क्लोजेस्ट लिंक है वो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस।
ठीक है। और ऑस्ट्रेलोपिथेकस वर्ड का मतलब क्या हुआ? देखिए ग्रीक लैटिन वर्ड से मिलकर बना है ये। ऑस्ट्रेलो का मतलब होता है या ऑस्ट्रा का मतलब होता है साउथ, और पिथेकस का मतलब होता है एप। तो ऐसा एप जो साउथ में मिला, क्योंकि ऑस्ट्रेलोपिथेकस के एविडेंसेस अफ्रीका से मिले, तो साउथ का, साउथ से मिलने वाला जो एप था that was Australopithecus, जिसको फर्स्ट एप मैन कहा गया, क्योंकि ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है वो सबसे पहला ऐसा जानवर रहा जिसमें मॉडर्न, मतलब जो धीरे धीरे इवॉल्व होकर आदमी बना, और आदमी और वानर दोनों के गुण थे। तो यहां पर सबसे पहला पॉइंट मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि ऐसी कौन सी क्वालिटीज हैं जो जानवरों, जो वानरों से इंसानों को अलग करती हैं? तो वो है बाइपेडलिज्म, ठीक है। उसके अलावा हमारे ये अंगूठे जिनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, हमारे ये थम्स, और जो हमारे जो हाइंड लिम्ब है, देख रहे हैं आप, हाइंड लिम्ब में थंब पीछे से आगे जो शिफ्ट हुआ है, ये कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स। और बाइपेडलिज्म, दो पैरों पर चलना, ठीक है, अपराइट चलना, तो ये कुछ ऐसी क्वालिटीज हैं। उसके अलावा बड़ा ब्रेन है ना, बड़ा ब्रेन मतलब ब्रेन साइज का बढ़ना, टूल्स का इस्तेमाल करना और सोफिस्टिकेटेड टूल्स का इस्तेमाल करना, क्योंकि टूल्स तो कुछ एप भी यूज कर ले रहे हैं, लेकिन सोफिस्टिकेटेड टूल्स को मॉडर्न मैन ने यूज करना शुरू किया, ठीक है ना, not just modern man, लेकिन उसी डायरेक्शन में एवोल्यूशन, थ्रू एवोल्यूशन जो है वो सोफिस्टिकेशन ऑफ टूल बढ़ता गया। That brings me to the point कि हमने अलग-अलग स्टोन एजेस को कैसे बांटा हुआ है। अलग-अलग स्टोन एजेस को बांटा हुआ है हमने on the basis of the और the level of sophistication of the tools used. यानी जो शुरुआती मानव रहा होगा ना, उसने ऐसे पत्थर को उठाया होगा, फोड़ा होगा, या टूटा हुआ पत्थर देखा होगा जो हल्का सा तीखा हुआ, उससे उसने खाल उतारी होगी इस तरह। लेकिन फिर धीरे धीरे इंसान ने टूल्स को कॉम्प्लिकेट, सोफिस्टिकेट करना शुरू किया। वो हमारा बेसिस बनता है अलग अलग स्टोन एज को, यानी पेलियोलिथिक को मीजोलिथिक से अलग करना, मीजोलिथिक को नियोलिथिक से हमने अलग किया हुआ है on the basis of quality of tools used. लेकिन सबसे पहले हम शुरुआती मानुष के बारे में देखते हैं, ठीक है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस। फिर इवेंचुअली हम पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक के कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे। फिर हम देखेंगे भारत में साइट्स कहां कहां हैं और हमें किस किस तरह के औजार मिले हैं और क्या क्या पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। So Australopithecus had human and ape like characteristic, was bipedal and had a brain capacity of 400 से 450 क्रेनियल कैपेसिटी, या सीसी मतलब, अ, क्यूबिक सेंटीमीटर्स भी आप बोल सकते हैं। सो 400 से 450 सीसी की क्रेनियल कैपेसिटी है इसकी। बाइपेडलिज्म कर सकता है, दो पैरों पर चलने लगे, यानी कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस से पहले की जो कड़ियां हैं आदि मानव की, वो दो पैरों पर नहीं चलते थे, वो चार पैरों पर चलते थे। यानी दो पैरों पर चलने वाला पहला एप मैन है आपका ऑस्ट्रेलोपिथेकस। कहां से मिला हमें? अफ्रीका से मिला है, ठीक है। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट आएगा आपका होमो हिबिलिस। अब यहां पर देखिए ऑस्ट्रेलोपिथेकस ना आपके डेवलप हुए हैं लगभग 35 नॉट 35 लेकिन सॉरी 5.5 मिलियन ईयर्स अगो आपके ऑस्ट्रेलोपिथेकस डेवलप हुए हैं, और होमो हिबिलिस आपका डेवलप हुआ है लगभग 2.5 से 2.2 मिलियन ईयर्स अगो, यानी कि प्लाइस्टोसीन शुरू होता है होमो हिबिलिस के साथ। तो ऐसा क्या हुआ कि होमो हिबिलिस भी आया और प्लाइस्टोसीन भी शुरू हो गया, तो मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, होमो हिबिलिस है आपका द टूल मेकर, और इसकी क्वालिटीज क्या क्या है देखिए, बाईपेडल लोकोमोशन यानी दो पैरों पर चलता है, moved erect and had a brain capacity of 500 से 700 CC. Homo habilis was the first tool maker and used tools of chipped stones extensively. बहुत इंपॉर्टेंट डायरेक्ट पॉइंट्स, ठीक है। Homo habilis was the first tool maker, तो पहला होमो, समझ रहे हैं, ये देखिए जीनस आ गया ना यहाँ पे, पहला जीनस कौन सा है जिसने टूल बना, पहला होमो जीनस की कौन सी स्पीशीज है जिसने टूल बनाया, तो आप आएंगे कहेंगे आप हेबिलिस ने सबसे पहले टूल बनाया, और हेबिलिस का मतलब यही होता है कि जो हाथों से टूल बना सके, राइट। इसकी क्रेनियल कैपेसिटी क्या है, 500 से 700। ये बताने का मतलब क्या है कि देखिए धीरे धीरे क्रेनियल कैपेसिटी इंक्रीज होती जा रही है, और ये दो पैरों पर चल सकता था, बाय पेडल कर सकता था, दैट मीन्स ये सीधा कुछ हद तक सीधा खड़ा हो सकता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएगा आपका Homo erectus. So as the name suggest, ये पहला ऐसा हमारा पूर्वज है जिसने सीधा चलना शुरू किया। अपीयर्ड 1.8 से 1.6 million years ago, was erect and upright man, the cranial capacity 800 से 1200 cc, he made more elaborate tools of stones and bones, hunted big game and perhaps knew the use of fire. अब यहां पर हमारे होमो इरेक्टस जो साहब हैं इनकी क्वालिटीज आ गई। देखिए मैंने आपको बोला ना कि जो हमारा ऑस्ट्रेलोपिथेकस है वो 5.5 मिलियन ईयर अगो, ठीक है, हमारा जो होमो हिबिलिस है वो 2.5 से अराउंड 2.2 मिलियन ईयर अगो डेवलप हुआ, और जो इरेक्ट मैन है वो 1.8 से 1.6 मिलियन ईयर अगो डेवलप हुआ। तो ऐसा क्या हो गया कि इंसान ने सीधा चलना शुरू कर दिया, और अफ्रीका से बाहर निकलने वाला पहला मनुष्य भी होमो इरेक्टस ही है जिसने अफ्रीका से बाहर निकलकर माइग्रेट किया, चाइना, साउथ ईस्ट एशिया तक पहुंचा, यूरोप में भी गया, ठीक है। तो हुआ ये कि धीरे धीरे बर्फ गई, मतलब आइस एज आई जिससे जंगल सिकुड़ गए और घास के मैदान बढ़ गए। घास के मैदान बढ़ जाने की वजह से तो आप कह सकते हैं होमो हेबिलिस एक तरह से ट्रांजिशनल फेज है, राइट। घास के मैदान बढ़ जाने की वजह से जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है उनको अब धीरे धीरे प्लेन मैदान में आना शुरू आना शुरू हुए और आपका होमो हेबिलिस क्या है, ये एक ट्रांजिशनल फेज है और उसका फुल फ्लेज जो एवोल्यूशन है वो क्या है, होमो इरेक्टस। सो पेड़ों की रिलेटिव सेफ्टी छोड़कर जब इंसान के पूर्वजों ने मैदानों में आना आ, आना शुरू किया तो उनको बार बार ऐसे ऐसे घास रहती है तो घास से उठना शुरू उठना पड़ता था खतरे को भांपने के लिए कि कहां से शिकारी आ रहा है या कहां पर शिकार है। तो बार बार वो ऊपर उठता था, इवेंचुअली उसका बाइपेडलिज्म इतना इवॉल्व हो गया कि वो सीधा चलना शुरू हो गया। हेंस होमो इरेक्टस डेवलप हुआ है प्लाइस्टोसीन में, ठीक है। क्यों हुआ है? क्योंकि आइस एज आई, उससे जंगल सिकुड़ गए और घास के मैदान बढ़ गए। तो अगर वो सीधा खड़ा हो गया तो अब वो दौड़कर शिकार कर सकता था, दौड़कर शिकार कर सकता था, तो अब वो जानवरों को भगा भगा कर थकाता था और कोशिश करता था कि उनको पत्थर से या किसी भी जो भी उसके पास प्रिमिटिव औजार थे उनसे मारे और शिकार करे। दैट मीन्स अब वो लंबी दूरी तक ट्रैवल करना शुरू किया उसने और पहला माइग्रेशन करने वाला, बड़े लेवल पर और लंबी दूरी तक माइग्रेशन करने वाला पहला इंसान कौन है आपका? होमो इरेक्टस। और जिसने हो सकता है ये अंदाजा लगाया जाता है क्योंकि जहां पर होमो इरेक्टस की मतलब अवशेष मिले हैं वहां से हमें आग के भी अवशेष मिले हैं, तो आग का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया किसने? होमो इरेक्टस ने। बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स बनाने शुरू किए होमो हेबिलिस। पहली बार ट्रेवल माइग्रेट करना किसने शुरू किया? होमो इरेक्टस ने। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आएगा आपका होमो सेपियंस, ठीक है। होमो इरेक्टस के बाद होमो सेपियंस आएंगे। अब देखिए होमो इरेक्टस के बाद आपके निएंडरथल मैन भी आएंगे, लेकिन निएंडरथल मैन का जो एवोल्यूशन है वो डिस्प्यूट में है अभी भी, ठीक है। होमो सेपियंस की बात करते हैं पहले। होमो सेपियंस तेरह सौ से 1650 सीसी उनकी क्रेनियल कैपेसिटी है। Homo sapiens found in Neander Valley, also known as Neanderthal man, was legendary caveman and became extinct 30,000 years ago, while Homo sapiens discovered in Cro-Magnon rocks of France, also known as Cro-Magnon man, was more intelligent and cultured. अब देखिए यहां पर दो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आए। निएंडरथल मैन को होमो सेपियन सेपियन होमो सेपियंस के साथ जोड़ा गया। निएंडरथल को कहा है हमने यहाँ पर होमो सेपियंस ही निएंडरथल है, तो ये डिस्प्यूट है और ये लेटेस्ट फाइंडिंग्स है। डिस्प्यूट पहले ये था कि होमो सेपियंस अलग है और निएंडरथल अलग है, लेकिन अब रिसेंट फाइंडिंग्स के अकॉर्डिंग निएंडरथल ही निएंडरथल को ही आप होमो सेपियन कंसीडर कर सकते हैं। उससे फाइनली इवॉल्व होकर होमो सेपियन सेपियंस डेवलप हुआ है, जो कि मॉडर्न मैन है, राइट। जो कि हमें कहां मिला है? निएंडर वैली, जो कि जर्मनी में है, और फ्रांस में सिमिलर जो है वो हमें एविडेंसेस मिले हैं कहां पर?
क्रोमैग्नॉन रॉक्स में, ठीक है। He made excellent tools and even ornaments of stones, bones and even elephant tusk. His tools included spears, bows and arrows. He became extinct about 10,000 से 11,000 ईयर अगो, ठीक है। तो देखिए 30 से 35,000 साल पहले के आसपास जो है वो होमोसेपियन एक्सटिंक्ट हुआ, लेकिन कई जगहों पर 10,000 से 11,000 साल तक भी एविडेंस मिले हैं हमें किसके, ये जो होमोसेपियन सेपियन से जस्ट पहले की जो कड़ी है। और इसको किसने हटाया? सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, याद है ना आपको नेचर का रूल। होमोसेपियन सेपियंस ने अपने बाकी सभी जितने भी मतलब इस सेम जीनस के जितनी भी अन्य स्पीशीज है उन सबको जो है वो एलिमिनेट करके होमोसेपियन सेपियंस जो है वो फाइनली जो है वो डोमिनेट किया उसने पूरी अर्थ को, ठीक है। और देखिए यहां पर एडवांस्ड, लगभग एडवांस टूल्स जो है वो स्पीयर्स, एरोज, बोज वगैरह जो है वो निएंडरथल ने डेवलप कर लिए थे। कपड़ा वगैरह पहनना सीलना इनको आ गया था, ठीक है। आगे देखते हैं। So this is Homo sapiens neanderthalensis. Next आता है हमारा लेटेस्ट होमो सेपियंस सेपियंस, या जिसे कह सकते हैं आप modern man, appeared 25,000 years ago and started spreading all over the world about 10,000 years ago. The cranial capacity was slightly reduced with average capacity 1450 cc. और निएंडरथल से याद रखेंगे, निएंडरथल से जो मॉडर्न मैन है उसकी क्रेनियल कैपेसिटी भी थोड़ी कम हुई, क्योंकि बोन डेंसिटी भी कम हुई उसकी थोड़ी, क्योंकि जो मॉडर्न मैन है उसने समाज बनाकर रहना शुरू कर दिया। और अगर कोई बीमार हो जाता, मान लीजिए किसी का हाथ टूट गया, तो जो पुराने मानुष थे जिसमें, जिसमें उनकी सोसाइटी जो है वो बहुत प्रिमिटिव फॉर्म की थी, तो अगर हाथ टूट गया अगर किसी का तो उसकी मृत्यु जो है वो निश्चित है। लेकिन मॉडर्न मैन ने केयरिंग करना शुरू किया, मॉडर्न मैन जो है वो अपने फैमिली मेंबर्स के प्रति बहुत अवेयर हो गए, उन्होंने केयरिंग करना शुरू किया। तो उन्होंने अगर किसी की बाजू, अगर किसी का हाथ पैर शरीर डैमेज हो गया तो उसको रिपेयर करना, उसकी केयर करना शुरू किया, तो बोन डेंसिटी धीरे धीरे कम हुई। तो आप कहेंगे कि जो होमोसेपियन सेपियंस हैं उनकी निएंडरथल से बोन डेंसिटी इसलिए कम है क्योंकि उतनी राइगरस, उतनी वेगरस जो है वो एक्टिविटीज होमोसेपियन सेपियंस को नहीं करनी पड़ती थी, क्योंकि उसके बाद दिमाग तेज था, वो बेटर टूल्स बना सकता था, बेटर शिकार करने की, सर्वाइवल की स्ट्रेटजीज जो है वो डेवलप कर सकता था, ठीक है। आगे देखते हैं। सो ये एवोल्यूशन आपने देखा ही होगा, ऑस्ट्रेलोपिथेकस से Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthalensis और होमोसेपियन सेपियंस, ठीक है। धीरे धीरे देखिए फर जो है वो खत्म होता जा रहा है और ये जो जॉ है ये जॉ अंदर जाता जा रहा है और जो फोरहेड है वो फोरहेड रादर जो है वो फ्लैट होता जा रहा है और क्रेनियल कैपेसिटी इंक्रीज होती जा रही है। फैंग्स जो है ना ये, नॉट फैंग्स लेकिन जो कैनाइंस है उनकी लेंथ जो है वो कम होती जा रही है और हाथ जो है वो रिलेटिवली देखिए यहाँ पर पैर छोटे हैं और हाथ लंबे हैं, तो बेसिक धीरे धीरे क्या हो रहा है कि पैर लंबे हो रहे हैं और हाथ छोटे हो रहे हैं, जो कि बाइपेडलिज्म में मदद करते हैं, ठीक है।
और अगर आप एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल लेकर चल रहे हैं तो वहां पर आपको बहुत कुछ इनके गर्डल शेप्स, इनकी फीमर की शेप्स, ये सारी पढ़नी पड़ती हैं बहुत डिटेल में, ठीक है, लेकिन हम उस साइड नहीं मूव करेंगे। खैर अब देखते हैं प्री हिस्टोरिक इंडिया में क्या था। सो प्री हिस्टोरिक मैन के बारे में हमने देखा, हमने ऑस्ट्रेलोपिथेकस से होमोसेपियन सेपियंस की डेवलपमेंट देखी, और उसमें देखिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिकली आपको जरा जरा हल्का हल्का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और एक एक पॉइंट पता होना चाहिए कि टूल किसने बनाने शुरू किए, आग का यूज़ किसने शुरू किया, सबसे पहले माइग्रेट किसने किया, ठीक है, निएंडरथल कहाँ मिले हैं हमें, निएंडरथल के एविडेंसेस फ्रांस में कौन सी रॉक्स में हमें एविडेंसेस मिले हैं होमोसेपियंस के। खैर आगे बढ़ते हैं, इंडिया की बात करते हैं। No written records are available, but there are plenty of archaeological remains found in different parts such as stone tools, pottery, artifacts and metal implements used by prehistoric people, indicating settlements of prehistoric man in India. अब देखिए भारत में प्री हिस्ट्री हम क्यों कह रहे हैं? प्री हिस्ट्री इतिहास का वो काल है जिसमें हमारे पास केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं, there are no literary sources. तो इंसान के इतिहास का ऐसा फेज जब इंसान ने भाषा, ना ही लैंग्वेज डेवलप करी थी, ना ही स्क्रिप्ट डेवलप करी थी, ठीक है, वो जो पीरियड है इंसान के इतिहास का उसको हम प्री हिस्ट्री कहते हैं, जिसके हमें लैंग्वेज और स्क्रिप्ट के एविडेंसेस नहीं मिलते, केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं। किस तरह के हमें स्टोन टूल्स मिलते हैं, हमें पॉटरी मिलती है, हमें अन्य आर्टिफैक्ट, ठीक है, वेपन्स बनाए मिलते हैं, ज्वेलरी जो है वो इंसान हड्डियों से पत्थरों से डेवलप करता था, वो सारी चीज़ें हमें मिली हैं। मेटल इंप्लीमेंट्स मिले हैं, क्योंकि देखिए मेटल का बड़े लेवल पर, इंडस्ट्रियल लेवल पर यूज भले ही इंसान ने मेटल एज में आकर शुरू किया हो, चालकोलिथिक और फिर उसका ब्रॉन्ज और आयरन एज में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मेटल ओर्स इंसान के पास पहले नहीं थे, वो उस मेटल को बहुत प्रीशियस स्टोन समझता होगा, ठीक है। तो इस तरह की स्कैटर्ड सेटलमेंट्स भारत में भी मिली हैं और धीरे धीरे, अब आप कहेंगे सर पेलियोलिथिक मेसोलिथिक तो बताया नहीं, धीरे धीरे पहुंचेंगे ना वहां पर, ठीक है, पेलियोलिथिक मेसोलिथिक भी समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहला पॉइंट हमने ये देखा कि भारत में प्री हिस्टोरिक मैन के एविडेंसेस हैं, ठीक है। These remains help reconstruct the history and understand the life and culture of people who living lived during this, right? So in evidences से हमें क्या पता चलता है, क्या मिलता है हमें एविडेंसेस से, या हम इन एविडेंसेस को इकट्ठा कर क्यों रहे हैं फॉर दैट मैटर, क्या मतलब है हमारा इन सब एविडेंसेस को इकट्ठा करने का? तो इन सभी आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस को इकट्ठा करके हम prehistoric period में भारत में इंसान किस तरह रहा और उससे प्रेजेंट डे जो पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल सिनेरियो हैं उसको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, the term such as palaeolithic यानी कि old stone age, mesolithic, middle stone age, neolithic, new stone age etcetera have been used by archaeologist to classify the tools of different type and periods. अब देखिए यहां पर आ गया ना, तो prehistoric period और प्री हिस्टोरिक इंडिया यानी प्री हिस्टोरिक इंसान का हमें इतिहास पढ़ना है भारत में। ठीक है, तो जितने भी ये साल रहे होंगे, 20 लाख साल, 15 लाख साल या 6 लाख साल मान लीजिए, भारत में 6 लाख साल के हमें एविडेंस मिलते हैं, ये जितने भी साल रहे हैं इनको हमने बांटा कैसे, किस आधार पर बांटा हुआ है। ठीक है, तो हमने बांटा हुआ है इंसान ने इन सभी सालों में किस तरह के टूल्स यूज किए। तो सबसे पहले इंसान ने ऑब्वियसली स्टोन के टूल्स यूज किए, फिर उसके बाद इंसान ने स्टोन प्लस मेटल के टूल्स यूज किए, और रिसेंट टाइम्स में इंसान ने मेटल को जो है वो हार्डकोर तरीके से इस्तेमाल किया टूल मेकिंग के लिए। तो हम आज समझेंगे स्टोन एज और ये जो ट्रांजिशनल फेज है स्टोन प्लस मेटल यानी कि चालकोलिथिक एज को। ठीक है, तो स्टोन एज में भी अलग अलग बांटा हुआ है हमने, पेलियोलिथिक, मिजोलिथिक और नियोलिथिक। तो अब ये पेलियो, मिजो और नियो में ही कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि कैसे याद रखें। तो देखिए पेलियोलिथिक, पहले तो लिथोस शब्द का मतलब होता है पत्थर, ठीक है, ग्रीक वर्ड है, लिथोस का मतलब होता है पत्थर। और पेल, कोई चीज पेल पड़ जाती है ना, व्हाइट रंग पेल पड़ जाता है, ठीक है, तो पेल कोई चीज कब पड़ती है, जब वो पुरानी हो जाती है। तो पेलियोलिथिक पूरा पाषाण काल है ना। मीजो, मीजो मतलब मिडल से मिलता जुलता है ना, तो मीजोलिथिक यानी मिडल स्टोन एज। और नियो का मतलब तो ऑब्वियसली नाम से पता चल रहा है न्यू, तो नियोलिथिक क्या होगी आपकी, न्यू स्टोन एज। ठीक है, अब इस हिसाब से हमने जो है वो स्टोन एज को बांटा हुआ है तीन हिस्से में। फिर उसके बाद आपकी चालकोलिथिक एज आती है जिसमें stone as well as metal का यूज कर रहा है इंसान, यानी ट्रांजिशन फेज है। और फिर आपकी फाइनली मेटल एज आती है जिसमें ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ टूल्स जो है वो मेटल के बना रहा है। स्टोन के भी हैं, जैसे चक्की अगर कहीं इस्तेमाल की जाती है स्टोन की तो वो एक स्टोन टूल है, राइट। सो पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक में हमने बांटा, तो ऐसे क्यों बांटा है ना, क्या चेंजेस आए, मैंने बोला ना प्रोसेस ऑफ चेंज समझना है हमें, तो उस प्रोसेस ऑफ चेंज को समझेंगे। आगे देखिए, so stone age in India को हमने बांटा है पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक एंड नियोलिथिक में। So Paleolithic is old stone age characterized by the use of rough and chipped stone tools. तो देखिए जो ओल्ड स्टोन एज है उसमें इंसान ने उसको जैसे पत्थर मिले होंगे, ठीक है, थोड़ा बहुत उसने पत्थर को तोड़ा होगा, थोड़ा सा उसने पत्थर को तीखा किया होगा और उसको यूज कर लिया होगा। दैट मींस बिल्कुल प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ जो टूल्स है ना वो है आपके पेलियोलिथिक स्टोन टूल्स, और बिल्कुल ही प्रिमिटिव फॉर्म के टूल हमें जहां से मिल रहे हैं उस साइट को हमने एक पेलियोलिथिक साइट कह दिया है। तो देखिए अब जब भी आर्कियोलॉजिस्ट खुदाई करते हैं ना, मान लीजिए ये सर्टेन पैच ऑफ लैंड है, ठीक है, इतना पैच ऑफ लैंड है और इस इतने पैच ऑफ लैंड की खुदाई कर दी, ठीक है। सो यहां पर सबसे नीचे आपको क्या मिलेगा? यहां पर सबसे नीचे मिलेंगे आपको पेलियोलिथिक टूल्स, ठीक है। पेलियोलिथिक से ऊपर कौन से टूल्स मिलेंगे? उसके ऊपर मिलेंगे मीजोलिथिक टूल्स। मीजोलिथिक से ऊपर कौन से टूल मिलेंगे? या सरफेस में मिलेंगे आपको नियोलिथिक टूल्स, ठीक है। तो यह मैं आपको फंडा आगे समझाता हूं क्या है। पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक टूल्स कैसे अलग हैं, देखिएगा। Characterized by shift from food gathering society to a food producing society, the tools is in this age often had barbs on hooks or interchangeable blades. अब देखिए पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक टूल्स कैसे अलग हैं। तो पेलियोलिथिक, पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक टूल्स अलग हुए, देखिए बहुत बारीक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं मैं आपको। पेलियोलिथिक टूल से मीजोलिथिक टूल्स अलग हैं, तो टूल्स अलग क्यों हुए? ऐसा, ऐसा क्या जो है वो इवेंट हुआ जिस वजह से अलग तरह के टूल्स डेवलप हुए? तो वो इवेंट है change in climate. Ice age खत्म हुआ, मौसम गर्म हो गया। मौसम गर्म हो जाने की वजह से इंसान जो है वो अब हायर एल्टीट्यूड्स में जाकर रह सकता था, तो उसको रिलेटिवली छोटे और मतलब जो पेबल शेप्ड के जो स्टोन है वो मिलने शुरू हुए, तो इंसान ने माइक्रोलिथिक टूल्स जो है वो डेवलप करने शुरू हुए। सो प्लाइस्टोसीन के खत्म होना और होलोसीन के शुरू होने का जो पीरियड है, इस पीरियड के बीच में मीजोलिथिक जो है वो टूल्स हमें नजर आते हैं। तो ये एक ट्रांजिशन है। सो पेलियोलिथिक से नियोलिथिक में जो ट्रांजिशन है वो मीजोलिथिक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा। पेलियोलिथिक से नियोलिथिक में जो ट्रांजिशन है वो मीजोलिथिक है। और मीजोलिथिक में ट्रांजिशन क्यों है? क्योंकि पेलियोलिथिक आया आइस एज आने की वजह से, और नियोलिथिक आएगा आइस एज चले जाने की वजह से। और मीजोलिथिक क्या है? ट्रांजिशन है। पेलियोलिथिक आया इसीलिए क्योंकि आइस एज आया और इंसानों को या इंसानों के पूर्वजों को पेड़ों को छोड़कर मैदान में आना पड़ा, मैदान में आकर उनको शिकार करना पड़ा, तो धीरे-धीरे टूल डेवलपमेंट करना पड़ा। तो यहां पर होमो हैबिलिस ने टूल डेवलपमेंट किया, इसलिए पेलियोलिथिक पीरियड शुरू हुआ, ठीक है। और फिर आइस एज खत्म हुआ, मौसम गर्म हुआ, मौसम गर्म होने की वजह से अब धीरे-धीरे इंसान को समझ भी आ गया था, क्रॉप्स ऐसी घास भी मिलनी शुरू हो गई थी जिसमें बीज लग रहे थे, तो इंसान ने अनाज को पहचानना शुरू कर दिया था, अनाज के पैटर्न्स को पहचानना शुरू किया था। मौसम गर्म हो जाने की वजह से ज्यादा जगह पर अनाज लग रहा था, सो धीरे-धीरे इंसान ने एग्रीकल्चर करना शुरू किया। सो नियोलिथिक, नियोलिथिक इंसान ने फुल फ्लेजेड एग्रीकल्चर और डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल किया। पेलियोलिथिक में केवल हंटिंग और गैदरिंग चल रही है। तो मीजोलिथिक क्या है? एक ट्रांजिशनल फेज है।
पेलियोलिथिक में इंसान कैसे खा रहा है? या तो शिकार कर रहा है या तो किसी शिकारी जानवर का वेट कर रहा है। यानी भेड़ियों ने शिकार किया, इंसान का झुंड बैठकर वेट कर रहा है, जब भेड़िए जो है वो खाकर चले जाएंगे तो इंसान आएंगे, गिज वगैरह को, जो भी ग्रिज है वल्चर्स को उड़ाएंगे और मीट खाएंगे, यानी स्केवेंजिंग कर रहा है। हंटिंग भी कर रहा है, कर रहा है, छोटे मोटे जानवरों को मार भी रहा है, स्केवेंजिंग भी कर रहा है और गैदरिंग भी कर रहा है, जो उसको फ्रूट मिल जा रहे हैं, जो उसको घास मिल जा रही है जिसमें बीज लगा हुआ है, अगर मिल गई तो। तो हंटिंग, गैदरिंग, स्केवेंजिंग कर रहा है इंसान पेलियोलिथिक में। और नियोलिथिक में इंसान फुल फ्लेजेड खेती बाड़ी करना शुरू कर चुका है। और ऐसा तो है नहीं ओवरनाइट कुछ होता है, ट्रांजिशन फेज आता है, वो ट्रांजिशन फेज है आपका मीजोलिथिक। हंटिंग गैदरिंग ही क्यों करा इंसान ने या टूल मेकिंग क्यों करी? क्योंकि प्लाइस्टोसीन में आइस एज आया और मैदानों की संख्या बढ़ी और जंगल जो है वो श्रिंक हो गए। सिमिलरली जैसे ही जैसे ही आइस एज खत्म हुआ, मौसम गर्म हुआ, तो अब इंसानों ने जो है वो एग्रीकल्चर करना शुरू किया। ठीक है, तो ये ट्रांजिशनल फेज है मीजोलिथिक, ध्यान रखेंगे। तो बहुत सारे मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता दिए, धीरे धीरे सब, सब सारे कॉन्सेप्ट को एक्सप्लोर करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक में बेसिक कैरेक्टरिस्टिक क्या है। पेलियोलिथिक में क्या चल रही है? Hunting, gathering, scavenging. Neolithic में क्या चल रही है? Full fledged agriculture, full fledged domestication of animals. और मीजोलिथिक में क्या चल रहा है? थोड़ा बहुत हंटिंग गैदरिंग, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल और थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर। ठीक है, लेकिन एक बात ध्यान रखनी है आपको, जस्ट बिकॉज कि इंसान ने नियोलिथिक पीरियड में एंटर कर दिया, दैट डजेंट मीन कि इंसान ने हंटिंग गैदरिंग बंद कर दी। आज भी साउथ अमेरिका में ऐसी ट्राइब्स हैं जो हंटिंग गैदरिंग कर रही है, आज भी अंडमान में सेंटिनल ट्राइब्स हैं जो हंटिंग गैदरिंग कर रही है। ठीक है, तो इंसान ने या मेजॉरिटी ऑफ, मेजॉरिटी पॉपुलेशन ऑफ इंसान ने हंटिंग गैदरिंग की जगह एग्रीकल्चर और डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स को अपना ऑक्यूपेशन बनाया, सो दैट इज नियोलिथिक। तो ये पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक में आपको ये चेंज क्यों आया, प्रोसेस ऑफ चेंज समझ आया आपको। अब देखते हैं उनके स्टोन टूल्स को, टेक्निकलिटी में जाते हैं, अब टेक्निकल फैक्ट्स इकट्ठा करते हैं, कॉन्सेप्ट समझ आ गया ना, अब फैक्ट्स इकट्ठा करने हैं हमें बस। ठीक है, सो न्यूलिथिक में देखिए, characterised by the use of stone tools in farming, pottery and weaving clothes and baskets. Neolithic में देखिए क्या कर रहा है इंसान, फार्मिंग में यूज कर रहा है। ठीक है, ल-, लोहे पत्थर की कुल्हाड़ी बनाकर उससे फार्मिंग कर रहा है इंसान, पत्थर की कुल्हाड़ी बनाकर पेड़ काट रहा है, पत्थर की कुल्हाड़ी से अनाज काट रहा है जो उसने बोया है, डोमेस्टिकेशन किया है उसने, हड्डियों की नीडल्स बनाई जिससे वो कपड़े को सील रहा है, वीविंग का काम शुरू कर दिया है। और पेलियोलिथिक में ऐसा इंसान कुछ नहीं करता था, पेलियोलिथिक में नंगा हांड रहा है। ठीक है, धीरे धीरे जो लोअर पेलियोलिथिक पीरियड है, लोअर पेलियोलिथिक पीरियड में जाके इंसान को कपड़े पहनने की समझ आई, लेकिन जो अपर, सॉरी नॉट लोअर, लेकिन अपर पेलियोलिथिक पीरियड में इंसान को कपड़े पहनने की समझ आई, लोअर पेलियोलिथिक तक तो वो नंगा ही घूम रहा था। ठीक है, तो यहां पर ये लोअर और अपर पेलियोलिथिक समझाता हूं क्या है। देखिएगा, मैंने बोला ना, अगर किसी स्टोन एज की साइट की खुदाई की जाएगी तो सबसे नीचे मिलेंगे पेलियोलिथिक स्टोन टूल्स, ठीक है, यानी सबसे गहराई में पेलियोलिथिक मिलेंगे क्योंकि ऑब्वियसली पेलियोलिथिक सबसे पहले था। बीच में मिलेंगे मेसोलिथिक स्टोन टूल्स और सबसे ऊपर मिलेंगे नियोलिथिक स्टोन टूल्स, ठीक है। लेकिन पेलियोलिथिक के भी तीन जो है वो, पेलियोलिथिक में भी तीन सब पार्ट्स रहे, लोअर पेलियोलिथिक, मिडल पेलियोलिथिक और अपर पेलियोलिथिक। अब यहां पर बच्चों को कंफ्यूजन होती है सबसे ज्यादा। अगर लोअर, लोअर पेलियोलिथिक बच्चे जो है वो आप मानेंगे कि लोअर पेलियोलिथिक, मिडल पेलियोलिथिक और अपर पेलियोलिथिक। अपर पेलियोलिथिक सबसे आखिरी में हुआ तो उसे अपर क्यों कहा गया, लोअर क्यों, क्यों नहीं कहा गया अगर वो सबसे आखिरी में हुआ तो? अगर वो सबसे आखिरी में हुआ है तो खुदाई में सबसे ऊपर अपर पेलियोलिथिक मिला होगा ना, फिर उसके बाद मिडल पेलियोलिथिक और फिर सबसे आखिरी में मिला होगा लोअर पेलियोलिथिक जो कि सबसे पहले घटा होगा। लोअर पेलियोलिथिक टूल सबसे पहले रहे होंगे, इसीलिए लोअर पेलियोलिथिक नीचे। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आया होगा। अपर पेलियोलिथिक अगर सबसे आखिरी में आया तो उसको अपर क्यों कहा गया, उसको लोअर क्यों नहीं कहा गया? क्योंकि वो सबसे ऊपर मिले। पेलियोलिथिक टूल्स में सबसे ऊपर अपर पेलियोलिथिक, फिर मेसोलिथिक, सॉरी नॉट मेसोलिथिक, लेकिन मिडल पेलियोलिथिक और फिर लोअर पेलियोलिथिक। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, लेकिन अगर आप ये डायग्राम बनाकर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए पेलियोलिथिक टूल्स, सबसे पहले जो है वो बिल्कुल बेसिक टूल्स इस्तेमाल कर रहा है, बड़े-बड़े पत्थर, हष्ट कुठार, हैंड एक्स, यानी एक बड़ा सा पत्थर, उसको थोड़ा सा उसने जो है वो चॉप करके तीखा कर लिया और बड़ा पत्थर। फिर उसके बाद धीरे धीरे मेसोलिथिक पीरियड बोला ना मैंने, ट्रांजिशनल फेज, ऐसा फेज जिसमें बर्फ पिघली तो इंसान थोड़ा सा पहाड़ी की तराई के क्षेत्र में रहना शुरू किया इंसान ने, वहां पर इंसान को माइक्रोलिथ मिले, छोटे टूल्स मिले, उससे इंसान ने बारीक टूल्स बनाए। और फिर नियोलिथिक में जब फुल फ्लेजेड इंसान को समझ आ गया कि टूल से कैसे खेलना है, तो यहां पर देखिए स्क्रेपर्स, पत्थर के स्पीयर, पत्थर की दरातियां, ठीक है, पत्थर की नीडल्स, ये सारे जो हैं वो यानी कॉम्प्लेक्स टूल्स। तो आप देख रहे हैं complexity of tools with the increase in, मतलब विद द इंक्रीज इन, मतलब क्या बोलते हैं इसको, एजेस जैसे जैसे डेवलप होती गई टूल्स भी कॉम्प्लेक्स होते गए, ठीक है। आगे देखिए, अब पेलियोलिथिक और ओल्ड स्टोन एज को डिस्कस करते हैं। On the basis of stone tools used by the people and climate changes, Palaeolithic age is further divided into three phases. अब पेलियोलिथिक एज को भी तीन फेजेस में बांटा गया है, ठीक है, कौन कौन से? लोअर, मिडल और अपर पेलियोलिथिक। लोअर इसलिए क्योंकि जब खुदाई करते हैं तो सबसे नीचे वही मिलता है।
ठीक है, अर्ली और लोअर पेलियोलिथिक, मिडल पेलियोलिथिक और अपर पेलियोलिथिक। अर्ली, और ये भारत का है, ध्यान रखिएगा, भारत में लोअर पेलियोलिथिक एविडेंसेस 6 लाख साल पुराने मिलते हैं, अफ्रीका में लोअर पेलियोलिथिक एविडेंसेस 20 लाख साल पुराने मिलते हैं। दैट मींस यहां पर हमें पता चलता है कि भारत में इंसान डेवलप नहीं हुआ, ध्यान रखेंगे, भारत में होमो सेपियन सेपियन डेवलप नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले रामापिथेकस, शिवापिथेकस जैसे एंथ्रोपॉइड्स जो हैं वो जरूर भारत में डेवलप हुए हैं, लेकिन भारत में होमो जीनस जो है वो डेवलप नहीं हुआ है। होमो जीनस भारत में अफ्रीका से माइग्रेट करके आया है, इसीलिए भारत में होमो जीनस के एविडेंसेस आपको 6 लाख साल पुराने देखने को मिलते हैं। सो अर्ली और लोअर पेलियोलिथिक पीरियड भारत में 6 लाख साल पुराना देखने को मिलता है, 6 लाख से 1.5 लाख साल तक। मिडल पेलियोलिथिक 1.5 लाख से 35,000 और अपर पेलियोलिथिक 35,000 से 10,000 बीसी, बीसीई, ठीक है, बिफोर कॉमन एरा। सो ये तीन फेजेस आई होप आपको क्लियर हुए होंगे। आगे देखिए, अर्ली और लोअर पेलियोलिथिक एज के बारे में समझते हैं हम। 6 लाख साल से 1.5 लाख साल पहले ऐसा क्या टूल में चेंज आया है ना। मैंने बोला ना पेलियोलिथिक को अलग तीन भागों में क्यों बांटा है, क्योंकि सोफिस्टिकेशन ऑफ टूल्स इंक्रीज हुई, यानी ऑब्वियसली लोअर पेलियोलिथिक से मिडल पेलियोलिथिक के टूल्स, इस तरह कहा जाए मिडल पेलियोलिथिक के टूल्स लोअर पेलियोलिथिक से ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होंगे और अपर पेलियोलिथिक के मिडल पेलियोलिथिक से ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होंगे। उसके ऊपर फिर मीजोलिथिक के ओवरऑल पेलियोलिथिक से ज्यादा सोफिस्टिकेटेड है और नियोलिथिक, नियोलिथिक के overall meso as well as palaeolithic से ज्यादा सोफिस्टिकेटेड टूल्स हैं, ठीक है। Now during early palaeolithic age the surface of earth was covered by ice. तो मैंने बोला ना जो अर्ली पेलियोलिथिक एज है यानी जो लोअर पेलियोलिथिक एज है तब प्लाइस्टोसीन एरा शुरू हुआ था और तब आइस एज आ रखी थी। तो आइस एज की वजह से देखिए क्या होगा, जितनी भी हायर माउंटेनियस रीजन है और खास तौर पे जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है वो तो लगभग बर्फ से ढका, ढका होगा। तो जो सदर्न हेमिस्फीयर और आप मान सकते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और इसके आसपास का जो रीजन है, यहां पर जितने भी जंगल होंगे वो जंगल श्रिंक हो गए होंगे क्योंकि सर्दी की वजह से मॉइस्चर घट गया होगा। जंगल श्रिंक हो गए होंगे तो जितने भी जंगल में रहने वाले एंथ्रोपॉइड्स हैं या फॉर दैट मैटर जो इंसानों के पूर्वज हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस, उन्होंने पेड़ों की रिलेटिव सेफ्टी को छोड़ना पड़ा होगा क्योंकि खाना सर्वाइवल के लिए खाना उनको मिला नहीं होगा, पेड़ों की रिलेटिव सेफ्टी छोड़कर उनको मैदानों में आना पड़ा होगा और जब वो मैदानों में आए तो उनको टूल्स जो हैं वो बनाने शुरू करने पड़े होंगे, हेंस होमो हेबिलिस डेवलप हुआ, ठीक है।
So it is believed that this age began in Africa around 2 million years ago, but in India it is not older than 600,000 years. So Bharat में लोअर पेलियोलिथिक एज 6 लाख साल पुरानी और अफ्रीका में 2 मिलियन लाख, यानी कि सबसे earliest known evidences of stone tool use by human और प्रोटो ह्यूमन अफ्रीका में एविडेंसेस मिलते हैं 2 मिलियन साल यानी 20 लाख साल पुराने, और भारत में मिलते हैं 6 लाख साल पुराने। कहां मिलते हैं भारत में? बोरी इन महाराष्ट्र। डायरेक्ट सवाल बन गया ना, अब फैक्ट आ गए, कॉन्सेप्ट समझा दिया मैंने आपको, फैक्ट आने शुरू हो गए। Bori in Maharashtra is considered to be earliest site of this age. Belan valley in Uttar Pradesh also witness the tools of this age. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। एक तो बोरी महाराष्ट्र में, ठीक है, और दूसरा बेलन वैली उत्तर प्रदेश में। अभी दिखाऊंगा आपको मैप में बेलन वैली कहां है, बोरी भी कहां है, ठीक है। Other important sites of this age are found in found in value value नहीं valley valley of river Son और सोहन इन पंजाब। पंजाब कौन सा? जो पाकिस्तान वाला है। Several places in Kashmir and Thar desert. अब देखिए ये रहा मैप, ठीक है, तो ये है आपका महाराष्ट्र में बोरी, ठीक है। सो बोरी में आपकी क्या है, अर्ली अर्लीएस्ट या लोअर पेलियोलिथिक साइट जो है वो कहाँ है? महाराष्ट्र बोरी में। और ये रहा बोरी आपका, दिख रहा है मैप में। आगे बढ़ते हैं, इस मैप में देखिए ये है आपकी रिवर बेलन, और रिवर बेलन के आसपास जो पूरी वैली है ये है बेलन वैली, बोलन नहीं, बोलन वैली अलग है। बोलन वैली है आपकी सुलेमान की पहाड़ियां, हिंदू कुश से लगता हुआ एरिया, वो है बोलन वैली। बेलन है ये आपकी रिवर बेलन के साथ। और यहां पर देखेंगे आप, ये है आपकी विंध्या रेंज, और ये विंध्या के ऊपर, विंध्या के ऊपर जो बुंदेलखंड की रेंजेस वाला जो एक्सटेंशन है वही है बेलन वैली, ठीक है। तो ये बुंदेलखंड के रीजन में ही कहीं ना कहीं आपकी, बुंदेलखंड से थोड़ा सा ऊपर, बुंदेलखंड तो थोड़ा नीचे आ गया ना, ठीक है, यहाँ आएगा बुंदेलखंड तो, तो बुंदेलखंड से थोड़ा सा ऊपर, या आप मान सकते हैं कि Belan valley is extension of यहाँ पर नर्मदा रिवर के साथ साथ जो चल रही है वैली, जो मतलब माउंटेन रेंज चल रही है, इसी का ही एक्सटेंशन जो उत्तर प्रदेश में जाता है, यहाँ पर हमें देखने को मिला है। लेकिन कॉन्सेप्ट ये नहीं है, कॉन्सेप्ट ये है कि किस तरह की साइट्स हैं। तो ये रिवर बेसिन का एरिया है। कौन सा एरिया है? रिवर बेसिन का, यानी तराई का क्षेत्र जिसे कहा जाता है, ठीक है, जहां पर पहाड़ों से उतरती है मैदान में रिवर, यानी कि जहां पर दबी दबी चढ़ाई होती है बस, यानी कि एक ऐसी जगह जहां पर केव्स अवेलेबल होती हैं, तीन साइड से इंसान अपने आप को शेल्टर कर सकता है ताकि उसको तीन साइड से डिफेंस मिले और सामने वो आग लगा ले तो ऐसा आराम से रह सकता है, ठीक है। तो इस तरह की साइट्स आपको जो भी माउंटेन रेंजेस है उनकी तराई के क्षेत्र में मिल जाएगी। सो दैट मींस हिमालय की तराई के क्षेत्र में थ्रू आउट हमें ऐसी साइट्स देखने को मिलनी चाहिए, हिंदुकुश की तराई के क्षेत्र में मिलनी चाहिए, सुलेमान की तराई के क्षेत्र में मिलनी चाहिए हमें ऐसी साइट्स, ठीक है।
और मिली भी हैं। सिमिलरली वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट की जो बेसिन का जो एरिया, इनका जो तराई का जो क्षेत्र है, यहां पर हमें ऐसी पेलियोलिथिक, मिजोलिथिक, नियोलिथिक साइट्स जो हैं वो मिली हैं नीलगिरी की पहाड़ियों के बेसिन में। क्यों? क्योंकि वहां पर रिलेटिव सेफ्टी रहती है इंसान के लिए, शिकार अबंडेंस में अवेलेबल रहता है, मौसम ना ही गर्म ना ही सरद, पत्थर, स्टूल, स्टोन टूल्स जो है वो अबंडेंस में अवेलेबल रहते हैं, क्योंकि पानी का बहाव तेज होता है तो पानी पत्थर को गोल कर देता है, तो स्टोन टूल्स, बेटर क्वालिटी के स्टोन टूल्स मिलते हैं, शिकार भी ज्यादा मिलता है क्योंकि पानी भी होता है अवेलेबल, राइट। सो ये आपको मैंने बताया बोरी, और दूसरा ये बेलन वैली, और ये रहा देखिए सोहन वैली। तो यहां पर सोहन वैली जो है वो प्रेजेंट है पाकिस्तान में। आगे देखिएगा, नेक्स्ट आता है अर्ली और लोअर पेलियोलिथिक एज में अन्य पॉइंट्स और क्या क्या हैं। Tools are also found in desert of Didwana Rajasthan. Early या लोअर पेलियोलिथिक के टूल्स और कहां कहां मिले हैं? डिडवाना राजस्थान में, चिरकी नेवासा इन महाराष्ट्र, नगर Nagarjuna Konda in Andhra Pradesh and caves and rock shelters of Bhimbetka in Madhya Pradesh. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, मैप में दिखाता हूं, देखिए ये रहा, ये रहा आपका डडवाना कहां पर? राजस्थान में, भीमबेटका मध्य प्रदेश, बोरी महाराष्ट्र, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश। कौन सी साइट्स हैं? पेलियोलिथिक साइट्स इन इंडिया। ठीक है, देखिए पेलियोलिथिक में भी लोअर, मिडल और अपर तीनों का है ये। इस मैप में लोअर, मिडल, अपर तीनों की साइट्स दे रखी हैं, ठीक है, जिसमें से ये लोअर पेलियोलिथिक साइट्स आपको मैं पहले दिखा रहा हूं। यही मैप मैं आपको घुमा फिरा के दिखाऊंगा, मिडल में भी और अपर में भी, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा the principal occupation of the people was food gathering, hunting and fishing. उसके अलावा स्केवेंजिंग भी जोड़ सकते हैं, है ना। तो मैंने आपको बोला ना पेलियोलिथिक इंसान का ऑक्यूपेशन क्या था? Hunting, gathering and scavenging. The tools of lower Paleolithic age include many hand axes, cleavers, choppers and chopping tools. लेकिन बिल्कुल प्रिमिटिव फॉर्म के हैंड एक्सेस, बड़ा सा पत्थर मिला उसको तोड़ा, वो थोड़ा सा थोड़ा सा तीखा हो गया, उसको थोड़ा सा तीखा हो गया, मतलब बड़े बड़े टूल्स। तो अपर जो लोअर पेलियोलिथिक है उसकी करेक्टरिस्टिक है बड़े टूल्स, बिल्कुल बेसिक तरीके के, क्लीवर्स, चॉपर्स और चॉपिंग टूल्स, खाल उतारने के लिए, हड्डियां तोड़ने के लिए, मांस निकालने के लिए, ठीक है। तो ये साइट्स मैंने आपको बताई, डिडवाना, भीमबेटका, बोरी, नागार्जुन, नागार्जुन कोंडा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए यहां पर चिरकी नेवासा साइट भी दे रखी है, ये चिरकी नेवासा, बोरी, मुरगांव, इसामपुर, ये आगे मैं आपको बताऊंगा मुरगांव इसामपुर क्या है, लेकिन चिरकी नेवासा आपको दिख रही है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट आता है आपका मिडल पेलियोलिथिक एज, 150,000 से 35,000 BCE। The age marked the appearance of Homo sapiens. Homo sapiens यानी कि द वाइज मैन हमें आता हुआ नजर आया यहाँ पे।
सो भारत में होमोसेपियंस कब मिला है हमें? द वाइज मैन, तो मिडल पेलियोलिथिक पीरियड में, ठीक है। This age is characterised by small pieces of stone. क्यों? क्योंकि मैंने बोला ना धीरे धीरे गर्मी बढ़ने लगी, तो इंसान अब तराई के क्षेत्र में मतलब और ऐसे एरिया में मूव कर सकता था जहां पर पेबल्स जो हैं वो और छोटे हैं, तो बड़े से और इंसान को धीरे धीरे समझ भी आने लगा कि जो छोटा टूल है वो रिलेटिवली मोर एफिशिएंट है, ठीक है। सो लोअर पेलियोलिथिक से मिडल पेलियोलिथिक में बदलाव क्या है? सोफिस्टिकेशन ऑफ टूल इंक्रीज हो रहा है, छोटे टूल्स बना रहा है इंसान। The tools and artifacts of this age have been found along the sides of river Narmada, south of Tungabhadra, foothills of Vindhyas, Belan valley of Uttar Pradesh. तो देख रहे हैं आप, ये सारे या तो रिवर बेसिन है या तो फुट हिल्स में है। कहां कहां पर? नर्मदा, नर्मदा के साथ साथ चलती है पूरी की पूरी विंध्या रेंज, तो विंध्या रेंज और नर्मदा के बेसिन का एरिया और विंध्या रेंज की फुट हिल्स, बेलन वैली में, उसके अलावा तुंगभद्रा, देख रहे हैं आप, जहां पर नदी होगी या जहां पर नदियां होंगी, रिवर कॉम्प्लेक्स होगा, वहां पर पत्थर गोल होगा और गोल पत्थर को चॉप करना, उससे औजार बनाना आसान होता है क्योंकि एक साइड को पकड़ने के लिए गोल सरफेस हो जाती है, तो हैंड एक्स जो है वो आसानी से बन जाता है उससे, ठीक है। सो इन्हीं सारे एरियाज में तो आप कहेंगे कि गंगा का भी तो है, गंगा का रिवर बेसिन भी तो इतना बेहतरीन है, यहां पर क्यों नहीं हमें लोअर पेलियोलिथिक साइट देखने को मिलती? तो इसका जवाब यह है कि गंगा का जो बेसिन है ना, ये बहुत ज्यादा उपजाऊ है, तो यहां पर जंगल है बहुत ज्यादा घना, जंगल बहुत ज्यादा घना है तो इंसान नहीं रह सकता क्योंकि बाघ बगीरे बहुत ज्यादा होते हैं यहाँ पर, और स्टोन टूल्स उतनी बड़े लेवल पर अवेलेबल नहीं है, तो इंसान रिलेटिवली इतनी ज्यादा उपजाऊ भूमि में भी नहीं रह सकता क्योंकि घने जंगल में शिकार कैसे करेगा इंसान जब खुद शिकार रहने की प्रोबेबिलिटी बनी रहेगी और स्टोन टूल्स उसको अवेलेबल नहीं होंगे। तो इंसान ऐसी ही जगह पर शुरुआत में रहना शुरू किया इंसान ने भारत में, जहां पर उसकी शिकार बनने की, शिकार, इंसान की शिकार बनने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम हो, स्टोन टूल्स ज्यादा अवेलेबल हो, रिलेटिव सेफ्टी हो सर्वाइवल की। तो वो कहां कहां पर? सोहन वैली, तराई का क्षेत्र है, ज्यादा उपजाऊ नहीं है, उपजाऊ है भले ही लेकिन ज्यादा उपजाऊ नहीं है, पत्थर अवेलेबल है। सिमिलरली नर्मदा, बेलन वैली उप-, ज्यादा उपजाऊ नहीं है, गंगा के बराबर उपजाऊ नहीं है, तो इतना घना जंगल नहीं है, जंगल है लेकिन उतना डेंस फॉरेस्ट नहीं है जितना गंगा के मैदान में था। सिमिलरली तुंगभद्रा और ये रिवर कावेरी और तुंगभद्रा का जो पूरा कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, कृष्णा कावेरी, इनका, इन नदियों का जो पूरा कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर जितनी भी खास तौर पे वेस्टर्न घास घाट्स और ईस्टर्न घाट की जो पहाड़ियां हैं, इनका जो मतलब लोअर साइड जो है वो, ठीक है, मतलब हिल्स का जो लोअर साइड है, यहाँ पर बहुत इजी रेजिडेंस मिल जाता है इंसान को, पेलियोलिथिक इंसान को, ठीक है। आगे देखिए तो यहाँ पर देखिए Vindhya range, Satpuras, western Ghats, eastern Ghats, Chota Nagpur, Aravalli ranges, Himalaya में भी देखिए यहाँ पर हिंदू कुश, सुलेमान और इधर हिमालय की जो तराई है, ठीक है, जो शिवालिक रेंजेस हैं खासतौर पर पंजाब के आसपास, यहाँ पर हमें अर्ली इंसान के एविडेंसेस देखने को मिले हैं। नीलगिरी में, कार्डमम हिल्स में, ठीक है, यहाँ पर हमें अर्ली इंसानों के एविडेंसेस देखने को मिले हैं, ठीक है, जो गारो हिल्स हैं यहाँ पर। क्यों? क्योंकि जंगल इतना घना नहीं है, स्टोन टूल्स बहुत, मतलब पत्थर सारा बहुत सारा अवेलेबल है जिससे टूल्स बनाए जा सके, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपर पेलियोलिथिक। अपर पेलियोलिथिक है पैंतीस हजार से दस हजार बीसी, ठीक है। The age characterized by appearance of Homo sapiens sapiens, the modern man. Meso, not meso लेकिन मिडल पेलियोलिथिक में होमोसेपियन आया और यानी कि द वाइज मैन, और अपर पेलियोलिथिक में आया होमोसेपियन सेपियंस यानी कि the modern man. The age characterized by appearance of Homo sapiens sapiens, the modern man. The climate was less humid during this age. अब देखिए धीरे धीरे मौसम जो है वो गर्म होता जा रहा है। The tools of upper Paleolithic age include burins and scrapers found in Andhra Pradesh, Maharashtra, Madhya Pradesh, South Uttar Pradesh, Jharkhand, हर जगह। क्योंकि अब जो है वो मौसम धीरे धीरे गर्म होता जा रहा है, तो इंसान और टूल्स बनाना भी काफी अच्छे से सीख गया, इंसान शिकार करना भी सीख गया, अपना खुद का डिफेंस करना भी सीख गया, तो अब डाइवर्सिफाई कर रहा है, ठीक है, तो इंसान फैल रहा है अब धीरे धीरे, ठीक है। तो ये देखिए, ये है पेलियोलिथिक साइट्स इन इंडिया का मैप फिर से, जिसमें मैं आपको अपर पेलियोलिथिक साइट्स बताता हूँ, देखिए कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो अपर पेलियोलिथिक साइट्स ध्यान से देखिएगा, जूम करके दिखा रहा हूं मैं आपको। राजस्थान वाले एरिया में, राजस्थान वाले एरिया में देखिए बुद्ध पुष्कर में अपर पेलियोलिथिक साइट, डिडवाना में अपर पेलियोलिथिक साइट, ठीक है। उसके अलावा यहां पर आपको महाराष्ट्र में आपको इमाम गांव में अपर पेलियोलिथिक साइट, ठीक है, नेवासा में अपर पेलियोलिथिक साइट, उसके अलावा भीमबेटका में भी अपर। सो दैट मींस देखिए जो भी हमने पहले पुरानी इंपॉर्टेंट पेलियोलिथिक साइट्स देखी ना, खासतौर पे लोअर और मिडल, उन्हीं में ही आपको अपर पेलियोलिथिक साइट्स भी नजर आएंगी। जैसे कि भीमबेटका में देखिए लोअर, मिडल और अपर तीनों है, क्योंकि केव्स अवेलेबल है, जंगल बहुत बेहतरीन है, ज्यादा घना भी नहीं है, स्टोन टूल्स अवेलेबल हैं। सिमिलरली डिडवाना में तीनों साइट्स हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको महाराष्ट्र में तीनों साइट्स देखने को मिल रही हैं, ठीक है। इधर आपको दक्षिण में तमिलनाडु में तीनों तीनों साइट्स देखने को मिल रही हैं।
राइट। सो इस मैप को आप जो है वो इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, या उसके अलावा जैसे मैंने कहा ना आपको, अगर आप Chauhan underscore sir underscore history Telegram channel को अगर आप ढूंढते हैं तो मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। उस पीडीएफ में इस मैप को आराम से देखते रहिएगा कि कहां कहां पर लोअर, मिडल और अपर पेलियोलिथिक साइट्स या कहां कहां पर तीनों की तीनों साइट्स भारत में अवेलेबल हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल मैंने आपको बताया, जैसे डिडवाना, भीमबेटका, ठीक है, इधर जैसे रेणुगुंता, राइट, ये ऐसी साइट्स हैं जहां पर तीनों के तीनों एविडेंसेस हमें मिले हैं। Now, there was vast difference between the climate in the high altitudes and the climate of the plains and western region. The northern latitudes and the high altitudes experience extreme cold and arid climate, whereas there was extensive formation of deserts in northwest India and westward shift of river courses. अब देखिए, अब ये इंडिया की क्लाइमेटिक कंडीशंस के हिसाब से पेलियोलिथिक एज को डिफाइन करने की कोशिश की जा रही है। तो ये जो पूरा नॉर्थ वाला रीजन है, हिमालय वाला, बहुत ज़्यादा सर्द, बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है ये, ठीक है। थार वाला रीजन बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। सो ऑप्टिमम कंडीशन कहाँ बनती है? ये नर्मदा वाला, ठीक है, उसके अलावा तुंगभद्रा, कृष्णा, कावेरी वाला रीजन, ठीक है, ये मतलब नीचे कावेरी, कृष्णा, तुंगभद्रा वाला रीजन, ये बनता है ऑप्टिमम कंडीशन। यहाँ पर रहना जो है वो सही रहेगा इंसान के लिए, और इंसान ने यहाँ पर रहा भी इंसान, ठीक है, शुरुआती है ना, मतलब पेलियोलिथिक पीरियड का। फिर धीरे धीरे मीजोलिथिक और नियोलिथिक में तो इंसान ने फैलना शुरू कर दिया। This greatly influenced the distribution and living ways of human in Paleolithic. The people of this period were mostly nomadic and moved from place to place. They were characterized by band society consisting of small communities of less than 100 people. So Paleolithic period में लंबी लंबी दूरी तक शिकार करना पड़ता होगा, क्योंकि जानवर माइग्रेट करते थे तो उनके पीछे पीछे चल, चलना पड़ता होगा, ठीक है। मान लीजिए भैंसों का झुंड है, ठीक है, या मान लीजिए जंगली जानवरों का झुंड है, ठीक है, शाकाहारी जंगली जानवरों का झुंड है, तो उनके पीछे पीछे चलना पड़ता होगा। सो बैंड सोसाइटी कहा जाता था, क्योंकि 100 या 100 से कम संख्या के बैंड्स में जो है वो रहा करते थे। सो that mean समाज बनाकर रहना शुरू कर दिया था इंसान ने पेलियोलिथिक पीरियड में। The stone tools were made up of hard rock known as quartzite. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट। कौन सा स्टोन टूल्स बन रहे हैं, किस पत्थर के बन रहे हैं? ज्यादातर तो क्वार्ट्जाइट के बन रहे हैं। क्यों? क्योंकि क्वार्ट्जाइट को जब आप तोड़ते हैं ना तो उसमें तीखी एजेस बन जाती हैं, ठीक है। लार्ज पेबल्स, लार्ज पेबल्स कहाँ मिलते हैं? रिवर बेसिन में। Were often found in river river terraces, the hunting of large animals would have required the combined effect efforts efforts of a group of people with large stone axes. तो मैंने आपको बताया ना शिकार करने का तरीका क्या था इंसान का, कि मान लीजिए किसी जंगली भैंसे का शिकार कर रहे हैं तो उस जंगली भैंसे को दौड़ाएंगे दौड़ाएंगे, उसके झुंड से अलग करेंगे, फिर उसको पहाड़ी के क्षेत्र, पहाड़ी साइड जो है वो दौड़ाना शुरू करेंगे, ऐसी जगह तक ले जाएंगे जब वो या तो किसी क्लिफ तक पहुंच जाए, यानी कि एक तीखी ढलान तक पहुंच जाए, फिर वहां से उसको धकेल दिया जाएगा नीचे, फिर वो जानवर नीचे जाके गिर जाएगा या तो घायल हो जाएगा तो मर जाएगा, और फिर उसको जाकर उसमें से मतलब उसके मांस को काट के अपने अपने घर ले जाया जाएगा उसके मांस को, ठीक है, जहां पर भी सेटलमेंट है। तो इस तरह से शिकार किया जाता होगा। उसके अलावा मोस्टली इंसान ने स्केवेंजिंग करी है, ठीक है, शुरुआती खासतौर पर लोअर पेलियोलिथिक के इंसान ने, और जो अफ्रीका में है उन्होंने तो मोस्टली स्केवेंजिंग करी है। वो भेड़ियों, लकड़बग्गों, जंगली कुत्ते, शेर, तेंदुए, बगीरे, बाघ, जितने भी ये मतलब जो एपेक्स के प्रीडेटर्स हैं, इनको, इनका वेट करते थे, इनका पीछा करते रहते थे कि ये शिकार करेंगे। शेर के झुंडों का पीछा करता रहता होगा इंसान, या भेड़ियों के झुंडों का पीछा करता रहता होगा, ये शिकार करेंगे और इनके शिकार में से जो बचेगा बोटियां वो हम लपेट लेंगे। तो स्केवेंजिंग करना जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा था इंसान की, पेलेलिथिक इंसान की दिनचर्या का, ठीक है। The people of this age were related to each other through kinship. अब उस समय तो कोई ऐसी जेनेटिक स्टडी थी नहीं कि आपस में जो है वो आ, मतलब रिप्रोड्यूस नहीं करना है भाई बहनों को, तो जो रिलेशन, जो मतलब कोई सोशल ऐसे कंडक्ट्स तो नहीं थे, तो जो पूरा परिवार है वो आपस में भाई बहन मतलब रिश्तेदारी हुआ करता था, ठीक है। The division of labour was based on age and sex. Men used to hunt while women used to gather food. अब यहां पर देखिए बहुत प्रॉब्लमेटिक स्टेटमेंट है ये, ठीक है, बहुत सेक्सीएस्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि यहां पर जेंडर रोल्स को डिफाइन कर दिया गया। तो जो शुरुआती मानव था उस समय माना जा सकता है कि जेंडर जेंडर रोल्स जो हैं वो डिवाइडेड थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि औरतें शिकार नहीं किया करती थी। जो कुशल औरतें थी, जो शिकार करना जानती थी, ऑब्वियसली वो शिकार करती थी, लेकिन लंबी दूरी तक, कई कई दिनों तक और लंबी दूरी तक जानवरों का पीछा करने वाला जो शिकार रहता होगा ना, ठीक है, मैंने आपको बोला ना जानवरों को थकाया जाता है और फिर मारा जाता है, इस तरह के शिकार को मोस्टली मैन किया करते थे। और केव्स में या जहां पर भी सेटलमेंट है वहां पर बच्चों की देखरेख करना और गैदरिंग करने का काम जो है वो महिलाओं ने संभाला होगा। तो ऐसे एविडेंसेस हमें मिले हैं भारत से। The exchange of goods was based on reciprocity. अब देखिए ट्रेड था या नहीं था, तो जी हां बिल्कुल ट्रेड था। क्यों? क्योंकि हमें देखने को मिला है जो नर्मदा वाला जो रीजन है, यहाँ पर जो इंसान या बेलन वैली के जो हमें पेलियोलिथिक सेटलमेंट्स मिली हैं, वहां पर हमें शल्क सीपियां देखने को मिल रही हैं, यानी कि इंसान ट्रेड किया करता था, ठीक है। और ट्रेड कैसे कर रहा है, मान लीजिए कि किसी ने, मैंने जो है वो शिकार किया है, मैं पेलियोलिथिक इंसान हूँ, मैंने शिकार किया तो मैंने मांस दे दिया और मांस के बदले सीपियाँ ले ली, सीपियों को मैंने पिरोकर जो है वो गले में पहन लिया। तो यस, फैशन का जो है वो शौक पेलियोलिथिक इंसान को भी था, ठीक है। There was no formal government और chief in this society. So alpha males जो लड़ झगड़ कर सबसे स्ट्रांग आ गया वो अल्फा मेल या अल्फा फीमेल हो जाती थी। तो there was no formal government in this society, ठीक है। Not much is known about their language and communication method. अब देखिए यहां पर ना इंसान ने भाषा जो है वो करी तो पेलियोलिथिक पीरियड में ही डेवलप है, या शुरुआती जो साउंड लैंग्वेजेस आप बोल सकते हैं, ठीक है, वो पेलियोलिथिक पीरियड में करी है, लेकिन उसके बारे में हम कुछ ठोस तरीके से कह नहीं सकते। शुरुआती इंसान के अगर वोकल कॉर्ड्स को स्टडी करा भी जाए तो हमें ये तो मिलता है कि उन्होंने लैंग्वेज हो सकता है कि डेवलप कर ली हो, लेकिन कुछ ठोस तरीके से कहा नहीं जा सकता, क्योंकि इसीलिए प्री हिस्ट्री कहा जाता है ना, क्योंकि लिटरेरी सोर्सेज नहीं है, ठीक है। With the passage of time, their life modified as they made attempts to domesticate animals, make crude pots and grow some plants. अब देखिए, अब इंसान जो रहा होगा धीरे धीरे, खास तौर पे जो अपर पेलियोलिथिक का इंसान रहा होगा, उसको एक बात समझ आई होगी कि यार ये जो एक, एक तरह की ना घास है, इस घास में एक बीज लगता है और वो बीज मैं खाता हूँ, राइट। तो उसको इवेंचुअली जनरेशन बाय जनरेशन उनको ये समझ आया होगा कि इस पर्टिकुलर मौसम में ये बीज वाली घास लगती है। यहां से डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट्स यानी कि एग्रीकल्चर शुरू हुआ है। जब इंसान को समझ आया है कि सर्टेन प्लांट में सर्टेन बीज या सर्टेन फ्रूट लगता है और जिसको मैं उगा सकता हूं इस बीज को जमीन में दफनाकर, तो इंसान ने एग्रीकल्चर को डिस्कवर कर लिया। लेकिन जो पेलियोलिथिक इंसान था उसने एग्रीकल्चर को अभी तक इतना डीपली नहीं समझा था, तो वो क्या करता था, वो वेट करता था नेचुरली उस घास के उगने का जो बीज दे रही है। अगर आप गेहूं को, चावल को, मक्की को देखें तो बेसिकली ये घास है जिनमें बीज लगता है, ठीक है। So yes, so domestication of animals भी इसी तरह शुरू हुआ होगा। मान लीजिए एक आग लगी होगी कहीं और इंसान बैठकर जो है वो खाना खा रहे होंगे, कोई भेड़िया जो झुंड से निकाला गया है अपने, वो आकर जो है वो इंसान के भूखा होगा कई दिनों से, क्योंकि भेड़िए झुंड से निकाल देते हैं, जो कमजोर भेड़िए होते हैं उनको निकाल दिया जाता है झुंड से। तो वो कमजोर भेड़िया आकर पास में बैठ गया होगा इंसान के। इंसान ने हो सकता है कुछ दिन तो उसको खाना ना दिया हो, लेकिन एक दिन हो सकता है किसी काइंड इंसान ने खाना डाल दिया हो उस भेड़िए को। और उस भेड़िए को ऐसा समझ आया कि मेरे को ये इंसान खाना डाल रहा है और मैं अब इसको प्रोटेक्शन दूंगा। तो यहां से एक सिम्बायोसिस क्रिएट हो गया। वो शुरुआती भेड़ियों ने इंसान को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे इंसान ने डोमेस्टिकेट कर लिया उस जानवर को, और भेड़ियों से हमें कुत्ते मिल गए, डॉग्स मिल गए। तो कुछ इस तरह जो है वो, ये हाइपोथेटिकल है, लेकिन कुछ इसी तरह डोमेस्टिकेशन हुआ भी होगा। द स्कल्स, अब देखिए यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
कि होमोसेपियंस या उससे पहले होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस, ये सब इंडिया में डेवलप नहीं हुए, अफ्रीका से माइग्रेट करके आए हैं। लेकिन एंथ्रोपॉइड्स इंडिया में डेवलप हुए कुछ, जिनके एविडेंसेस हमें मिलते हैं। The skulls of Ramapithecus, Pithecus का मतलब होता है ना एप, एंड रामा जो है वो जोड़ दिया गया है इंडिया में। सो रामापिथेकस, शिवापिथेकस और Krishnapithecus who lived 2 million years ago have been found in Potwar Plateau in Pakistan, Punjab and in Shivalik Hills area. So present day Himachal Pradesh का जो तराई का क्षेत्र है ना, जो लोअर पहाड़ी है, शिवालिक एरिया कहा जाता है, ठीक है। ज्योग्राफी में समझाऊंगा, हिमालय के तीन हिस्से होते हैं, ठीक है। तो जो लोअर वाला हिस्सा होता है हिमालय का, that is Shivalik. उसके अलावा पोतवार प्लेट्यू जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, यहां पर हमें शिवापिथेकस, रामापिथेकस, कृष्णापिथेकस के एविडेंसेस मिले हैं, जो कि जो कि डायरेक्टली मॉडर्न डे इंसान के पूर्वज नहीं है, लेकिन वो उसी डायरेक्शन में उसी डायरेक्शन में एवोल्यूट हो रहे थे, लेकिन वो अचानक से गायब हो गए। हो सकता है मौसम चेंज हो जाने की वजह से, हो सकता है किसी और किसी और स्पीशीज ने किसी और स्पीशीज ने उनको जो है वो एलिमिनेट कर दिया हो उस इकोसिस्टम से। कारण कुछ भी रहा हो, लेकिन वो मॉडर्न इंसानों में एवोल्यूट नहीं हो सके, लेकिन वो उसी डायरेक्शन में मूव कर रहे थे, ठीक है, एवोल्यूट हो रहे थे। तो ये रामापिथेकस और शिवापिथेकस के स्कल्स जो हैं वो हमें देखने को मिले, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट आता है मीजोलिथिक और मिडल स्टोन एज। तो I hope आपको पेलियोलिथिक एज समझ आई होगी, पेलियोलिथिक साइट्स कहाँ कहाँ है वो भी समझ आई होगी। Telegram Channel पर जाएंगे मेरे Chauhan underscore sir underscore history, वहां से पीडीएफ मिल जाएंगी आपको, ठीक है। और अगर आप कोई भी कोई भी प्लान, कोई भी जो है वो Subscription प्लान लेना चाहते हैं Unacademy का, तो मेरा कोड यूज करें, मैं रिक्वेस्ट करता हूं, क्योंकि अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे तो आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। जितना ज़्यादा सपोर्ट मुझे मेरे स्टूडेंट्स को मिलेगा उतने ज़्यादा कंटेंट मैं डाल सकूंगा आपके लिए, ठीक है। और वो मुझे प्रोत्साहन देगा ना, मुझे मोटिवेट करेगा कि मैं बेटर से बेटर कंटेंट लेकर आऊं आपके लिए, ठीक है। From the sites of Mesolithic age a different type of stone tool called microliths were found. The microliths are tiny stone artifacts not more than 5 centimeter in size. अब यहां पर खेल बदला मेसोलिथिक में, कैसे बदला? प्लाइस्टोसीन से होलोसीन में जब बदला है पीरियड, क्यों बदला है? क्योंकि आइस एज खत्म हुई तो होलोसीन आया, आइस एज खत्म हुई तो मौसम हो गया गर्म, मौसम हो गया गर्म तो अब इंसान जो रिलेटिवली बिल्कुल तराई के क्षेत्र में रह रहा था, अब थोड़ा सा हाइट में जाकर रह सकता था। थोड़ा सा हाइट में जाकर जब उसने रहना शुरू किया पहाड़ों में, थोड़ा सा हाइट में जाकर, तो वहां पर पत्थर जो है वो रिलेटिवली उसको पेबल्स रिलेटिवली छोटे मिले, क्योंकि बहाव नदी का तेज है तो पेबल्स रिलेटिवली छोटे हो गए ना साइज में।
तो जो रिलेटिवली छोटे साइज के जो पत्थर हैं उनसे रिलेटिवली और छोटे साइज के टूल्स बनाए जाने लगे, जिनका साइज पांच सेंटीमीटर या उससे कम रहा, उसको कहा गया माइक्रोलिथ। तो जब पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक में चेंज क्या है कि टूल्स जो हैं वो हमें छोटे छोटे मिलने लगे, तो उसको हमने कहा माइक्रोलिथिक टूल्स, और उस एज को कहा हमने मीजोलिथिक एज। और जैसे कि मैंने आपको बताया ना, पेलियोलिथिक की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, hunting, gathering, scavenging, large tools, not that large but still large tools, ठीक है, लार्ज स्टोन टूल्स। मीजोलिथिक में क्या है, मौसम गर्म होने लगा, छोटे टूल्स बनाए, और अब इंसान ने धीरे धीरे ये समझ लिया कि ये जो घास है इसको मैं खुद से कैसे उगा सकता हूं। कुछ ऐसे जानवर हैं, कुछ ऐसे शरीफ जानवर हैं, भेड़ बकरियां, ठीक है, गाय भैंस, ये शरीफ जानवर है जिनको मैं डोमेस्टिकेट भी कर सकता हूं, मांस के लिए भी। दूध का हमें क्लैरिटी नहीं है दूध के बारे में, उसको समझ थी या नहीं थी, लेकिन मांस की तो डेफिनेटली समझ थी, खाल की डेफिनेटली समझ थी, खाल से जो है वो कपड़े बनाए जा सकते हैं। सो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल शुरू हुआ, ठीक है, एग्रीकल्चर शुरू हुआ, किसमें, मीजोलिथिक में। पेलियोलिथिक में ना ही डोमेस्टिकेशन था, बहुत ना, ना मात्र था, बहुत हल्का सा, ठीक है, बहुत हल्का सा डोमेस्टिकेशन था, बहुत हल्के से रिलेशन हमें डोमेस्टिकेशन के मिले हैं। लेकिन मीजोलिथिक में हमें ट्रांजिशन फेज है, हमें मीजोलिथिक में थोड़ा बहुत डोमेस्टिकेशन और थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर देखने को मिलता है। लेकिन Neolithic full fledged domestication and full fledged agriculture. तो Palaeolithic hunting, gathering, scavenging, no domestication, no agriculture. Neolithic full agriculture, full domestication of animals. और मीजोलिथिक ट्रांजिशन है, हंटिंग गैदरिंग भी चल रही है, थोड़ा बहुत डोमेस्टिकेशन हो गया, थोड़ा बहुत domestication of animals and plants both, right. The Mesolithic remains are found in Bagor in Rajasthan, Adamgarh in Madhya Pradesh, central and eastern India, south of river Krishna, southern southern Uttar Pradesh and Bihar. अब देखिए ये सारा जो एरिया है ये आपका अभी भी तराई का क्षेत्र ही है, ठीक है। मैप में दिखाता हूं कहां कहां। सो, देखिए मीजोलिथिक साइट्स में थोड़ा सा अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो राजस्थान में आपको मीजोलिथिक साइट्स देखने को मिलेंगी। उसके अलावा देखिए यहाँ पर ये सदर्न उत्तर प्रदेश है। सदर्न उत्तर प्रदेश बेसिकली कहाँ है, जो बेलन वैली वाला एरिया है। तो बेसिकली ये देखिए बागोर आपको नजर नजर आ रहा है, ठीक है, बागोर आ गया यहाँ, ये एक मीजोलिथिक साइट है, ठीक है। तो खैर मैं आपको पॉइंट्स पढ़ा देता हूं पहले, उसके बाद फिर हम मैप पे डिस्कस करेंगे। So Bagor in Rajasthan, Adamgarh in Madhya Pradesh, central and eastern India, south of river Krishna और southern Uttar Pradesh and Bihar. The study of deposits of Sambhar in Rajasthan has unraveled various evidences of plant cultivation around 7000 से 6000 BCE।
तो 7000 से 6000 बीसी कहां पर सांभर इन राजस्थान जो है वो प्लांट कल्टीवेशन के एविडेंस हमें देखने को मिले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। अब देखिए ये बाघोर जो है वो बेसिकली राजस्थान में नहीं है, बाघोर उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा गलती हो गई लिखने में। अच्छा, बागोर राजस्थान वाला भी है, एक बागोर राजस्थान में भी है और एक बोलन वैली में भी है बागोर, ठीक है, दोनों में है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए बहुत सारी साइट्स हैं, ये सारी आप सारी की सारी मेसोलिथिक साइट्स ही तो हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर हर जगह है, जहां पर भी रिवर है। आप देखिए ये कृष्णा तुंगभद्रा के बेसन में आपको यहाँ पर मुचलता, ये एक जो है वो क्या है, रेनिन गुंटा, ये एक मेसोलिथिक साइट है, बहुत इंपॉर्टेंट। उसके अलावा अगर आप नर्मदा बेसिन में आ जाएंगे तो भीमबेटका मेसोलिथिक साइट है, बहुत इंपॉर्टेंट, राइट। तो ये मैप आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, इस मैप को आप स्टडी कीजिएगा, ये सारी मेसोलिथिक साइट्स ही हैं, ठीक है। इसमें से आपको ढूंढना है कि कौन सी Mesolithic site is also Palaeolithic site, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। So the people of this age were also hunters and gatherers. However, there was reduction in nomadism. Nomadism यानी कि भटकना उन्होंने बंद कर दिया और स्थायी निवास की तरफ यानी कि सेटलमेंट एस्टेब्लिश करने की तरफ जो है वो अब धीरे धीरे इंसान ने कदम बढ़ाया। इसलिए मैंने बोला ना Mesolithic is transitional phase. Palaeolithic में हार्डकोर नोमेडिज्म हो रहा है, हार्डकोर हंटिंग हंटिंग गैदरिंग हो रही है। नियोलिथिक में इंसान ने एग्रीकल्चर शुरू करना कर, शुरू कर दिया, डोमेस्टिकेशन शुरू कर दिया, तो बसना शुरू कर दिया। सेटलमेंट्स, हमें विलेज डेवलपमेंट जो है वो दिखने को मिलता है कहां पर, नियोलिथिक साइट्स में। और मीजोलिथिक में क्या है, नोमैडिक भी है, विलेज भी बना रहा है, ठीक है, तो दोनों काम कर रहा है, यानी Palaeolithic as well as Neolithic दोनों के फीचर्स हैं। That is what transitional phase, right. The main occupation was hunting and fishing, though the people of this age hunted small animals instead of big animals. अब बड़े एनिमल्स की जगह छोटे एनिमल क्यों जो है वो हंट करना शुरू किया, क्योंकि अब धीरे धीरे एग्रीकल्चर की तरफ भी बढ़ रहा था इंसान। With a favorable climate and increased food security, there was reduction in nomadism. As a result, people started domesticating animals, practiced horticulture and primitive cultivation started. तो ये मैंने आपको बता ही दिया ना, क्लाइमेट धीरे धीरे गर्म होता गया, गर्म होने की वजह से घास, जो बीज वाली घास की संख्या बढ़ गई। इंसान को समझ आ गया कि बीज बीज वाली घास कब उग रही है, तो इंसान ने कल्टीवेशन शुरू कर दिया। कल्टीवेशन शुरू हो गया। कल्टीवेशन का मतलब यह है कि तीन चार महीने बैठना पड़ेगा वहां पर, उसकी सुरक्षा भी तो करनी पड़ेगी ना, कोई चिड़िया ना आकर खा जाए, कोई जानवर ना आकर खा जाए। दैट मीन्स इंसान ने सेटल होना शुरू कर दिया। सेटल होना शुरू कर दिया तो जानवर भी डोमेस्टिकेट कर लिया कि जब तक ये बीज नहीं तैयार होगा तब तक क्या खाएगा, तो तब तक इस भेड़ बकरी गाय भैंस को रख लेता हूं, एक एक करके इनको मार के खाते रहेंगे। तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल भी शुरू हो गया, ठीक है, प्रिमिटिव कल्टीवेशन भी शुरू हो गई। आगे देखिए, Animal remains have been found in these sites which consisted bones of dogs, deer, boar and ostrich. ठीक है, तो ऑस्ट्रिच के अंडे देखने को मिले, उस पर इवन इवन नकाशी करी हुई है इंसान ने, ठीक है। यस, ऑस्ट्रिच पहले इंडिया में मिलता था, अब एक्सटिंक्ट हो गया इंडिया से। कुत्ते डोमेस्टिकेट किए इंसान ने, हिरनों को पकड़कर बांध कर रखा हुआ, ठीक है। उसके अलावा बोअर यानी सुअरों को डोमेस्टिकेट किया इंसान ने। The people seem to practice burial of the dead along with some microliths and shells. अब देखिए यहाँ पर बरियल प्रैक्टिस जो है वो हमें सबसे पहले कब कब जो है वो स्टोन एज में हमें बरियल प्रैक्टिस देखने को मिलती है, तो हमें मीजोलिथिक में बरियल प्रैक्टिस देखने को मिलती है। तो आप कहेंगे कि पेलियोलिथिक इंसान अपने परिवार के साथ क्या करता था, तो उनको मरने के लिए, मरने के बाद उनकी लाशों को छोड़ दिया जाता था और इवेंचुअली उनकी लाशों को जानवर जो है वो खा जाते थे। थोड़ा बहुत शोक तो मनाया जाता होगा, लेकिन प्रॉपर बरियल की जो प्रैक्टिस है वो हमें मीजोलिथिक में देखने को मिली है, ना कि पेलियोलिथिक में, भारत में, ठीक है। और बरियल्स के साथ साथ हमें बरियल्स में माइक्रोलिथ यानी कि अपने लव, जो भी परिवार का जो भी लव्ड वन है वो मरा है, उसके साथ आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट था या नहीं था इसके ऊपर क्लैरिटी नहीं है क्योंकि लिटरेरी सोर्स नहीं है, लेकिन बर मतलब दफनाए गए इंसान के साथ कुछ स्टोन इंप्लीमेंट्स, कुछ मतलब ऑर्नामेंट्स वगैरह गाड़े जाने का मतलब ये है कि हो सकता है कि आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट उन्हें लगता हो कि आफ्टर लाइफ है। Mesolithic human burials have been found at Bagor in Rajasthan, Lalganj in Gujarat, Bhimbetka in Madhya Pradesh etcetera. तो देखिएगा ये तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं मीजोलिथिक में कहां कहां पर, बागोर इन राजस्थान, ठीक है, लालगंज इन गुजरात और भीमबेटका इन मध्य प्रदेश हमें बरियल साइट्स देखने को मिली है मीजोलिथिक, ठीक है। Rock paintings have been found in Win, अब अब देखिए रॉक पेंटिंग्स इंसान ने कब करना शुरू किया, तो यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो है इंसान ने कब आर्ट करनी शुरू करी। तो इंसान आर्ट तब करेगा जब इंसान जो है वो सेफ फील करेगा। आर्ट इज अ लग्जरी. अपने इमोशंस को एक्सप्रेस इंसान तभी कर सकता है जब उसको एक्सप्रेस करने की उसके पास समय हो, और अगर पूरे ही दिन इंसान सर्वाइवल के पीछे लगा रहेगा तो वो कब अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करेगा, राइट। सो इंसान ने जब रिलेटिव सेफ्टी एक्वायर कर ली तो भीमबेटका में गुफाएं हैं, रिलेटिव सेफ्टी है, सोसाइटी बनाकर रहना शुरू कर दिया, ठीक है, सेटलमेंट्स एस्टेब्लिश करनी शुरू कर दी, कल्टीवेशन शुरू कर दिया। तो अब इंसान ने आर्ट करना शुरू किया और हमें सबसे पहले दीवारों पर चित्रकलाएं देखने को मिलती हैं, रॉक पेंटिंग्स देखने को मिलती हैं। कहां पर? Vindhyan hills in central India, Adamgarh and Bhimbetka in Madhya Pradesh and Pratapgarh and Mirzapur in Uttar Pradesh.
तो जब मैं कल्चर वाला पार्ट करवाऊंगा ना तो वहां पर आपको इन रॉक पेंटिंग्स के बारे में डिटेल में समझाऊंगा। लेकिन भीमबेटका की रॉक पेंटिंग्स आपने सुनी होंगी, उसके अलावा मध्य प्रदेश में आदमगढ़ और जोड़ लीजिए, वहां पर सेम सिमिलर रेंजेस में ही है वो भी, ठीक है, वही उसी तरह की, जिस तरह की भीमबेटका में पेंटिंग्स है उसी तरह की आदमगढ़ में। थोड़ा सा डिफरेंस है मिर्जापुर और प्रतापगढ़ वाली, उत्तराखंड में भी हमें कुछ रॉक पेंटिंग्स देखने को मिली है। लेकिन रॉक पेंटिंग्स के बारे में डिटेल में हम कल्चर वाले पार्ट में पढ़ेंगे और ग्रेटर डिटेल्स में पढ़ेंगे हम जीएस में। जब मैं आपको जून के बाद जुलाई में जीएस पढ़ाऊंगा ना, उसमें मैं आपको रॉक पेंटिंग्स को डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी केवल आपको फैक्ट के तौर पर प्लेस ध्यान रखना है कहां कहां पर है, ठीक है। देखिएगा, ये रहा भीमबेटका, आदमगढ़, ये आपका बागोर है, ये आपका एक सेकंड, यहां पर पॉइंट लिखा है ना मैंने कहीं, लंगनाज, सॉरी लंगनाज इन गुजरात, ठीक है, लंगनाज इन गुजरात। आगे देखिए, लाइफ इन मीजोलिथिक एज। अब मीजोलिथिक एज के इंसान का जीवन कैसा था समझते हैं। The subject matter of the paintings is wild animals. अब यहां पर थोड़ा बहुत पेंटिंग के बारे में देखते हैं कि जो पेंटिंग्स बनाई इंसान ने, उन पेंटिंग्स में वो बनाता क्या था, तो जो वो देखता था वो बना देता था। तो मीजोलिथिक इंसान आसपास क्या देखता था? मीजोलिथिक इंसान आसपास देखता था कि हम शिकार कैसे कर रहे हैं, हमारा कोई एक नया जो है वो मतलब बच्चा पैदा हुआ हमारे परिवार में, हमारा कोई बूढ़ा या जवान मर गया, ठीक है, हमने जो है वो बारिश हुई थी तो हम नाचे थे, तो ये सारी चीज़ें, हम शिकार करने गए थे तो हमने जो है वो कुदरत की पूजा करी थी, तो ये सारी चीज़ें इंसान ने पेंटिंग में बना दी। तो जो पेंटिंग का मैटर हुआ करता था वो क्या है? Wild animals, hunting scenes, human social and religious life, है ना, कि हम मतलब वही मरना मरना जीवन, उसके अलावा जो मतलब जो भी रिलीजियस और सोशल लाइफ है इंसान की उस समय, उस सबको जो भी वो देखते, यानी कि जैसा वो देख रहा है वैसे उसने बना दिया, ड्रॉ कर दिया, ठीक है। The main economic activities were hunting, fowling, fishing and wild plant food gathering. तो वही है हंटिंग, गैदरिंग, थोड़ा सा एग्रीकल्चर, थोड़ा सा डोमेस्टिकेशन, ठीक है। उसके अलावा खाल से जो है वो कपड़े बनाना, ये सारी चीज़ें जो है वो main economic activity. The first animals to be domesticated were dogs, बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहला डोमेस्टिकेटेड जानवर कौन सा है? कुत्ता है, ठीक है। उसके अलावा cattle sheep, cattle sheep and goat जो है वो कहां पर हुई है? जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है यहां पर कैटल, शीप और गोट को डोमेस्टिकेट किया गया है। While the first plants to be cultivated were wheat and barley, यानी कि जौ और गेहूं, वीट और बार्ले को सबसे पहले डोमेस्टिकेट किया गया है। उसके अलावा डॉग्स, शीप एंड गोट्स, ठीक है, डॉग्स जो है वो सोशल एनिमल है इसलिए डोमेस्टिकेट हो गया। उसके अलावा शीप और गोट जो है वो बहुत ज़्यादा सबमिसिव जानवर है, इसलिए वो डोमेस्टिकेट हो गए, ठीक है। हैंडमेड पॉटरी की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये एक एक करके, ठीक है। ये आर्ट की बात आ गई, ये इकोनॉमी की बात आ गई, ये एनिमल डोमेस्टिकेशन की बात आ गई, अब यहाँ आ गई पॉटरी की बात। इस पॉइंट में पॉटरी का डिस्कशन है। Handmade pottery has been found from sites कहां कहां पर? लांगनाज गुजरात, बागोर राजस्थान, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश और चोपानी मांडो। चोपानी मांडो आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे कि चोपानी मांडो कहाँ है, आगे मैं आपको मैप में दिखाता हूं, लेकिन अगर आप जानते हैं तो मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे। अब जी हाँ, ये प्रीमियर है, आप कहेंगे सर ये प्रीमियर है, आप कैसे कमेंट पढ़ेंगे? तो देखिए प्रीमियर मैं अपलोड करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन जो कमेंट्स चलेंगे लाइव चैट्स, जो भी सवाल पूछूंगा उनके जवाब आप मुझे लाइव चैट में देंगे और लाइव चैट पढ़कर मैं आपके साथ ही साथ आपके सभी सवालों के जवाब भी दूंगा, ठीक है। या आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे उनको मैं अगले आने वाले सेशन में ज़रूर जो है वो रखूंगा। या उसके अलावा आप टेलीग्राम पे Chauhan underscore sir underscore history Telegram channel join करें। सेम हैंडल से मेरा इंस्टाग्राम है, Chauhan underscore sir underscore history, same handle से मेरा इंस्टाग्राम है, जाइए वहां पर मुझे डीएम कीजिए, मैं आपके डाउट्स को जरूर रिजॉल्व करूंगा, ठीक है। The houses were रफली सर्कुलर और oval with post holes around them, some hutments also had stone paved floors. तो ये आ गया हाउस। सबसे पहले देखिए यहां पर आर्ट किस तरह करते थे, इकॉनमी किस तरह चल रही है, डोमेस्टिकेशन क्या है, पॉटरी कहां कहां पर है हमारे पास। अब नेक्स्ट चीज आ गई हमारे पास घर किस तरह के हैं। तो घर में जो है वो आप देख रहे हैं पेव्ड फ्लोर वगैरह, फ्लोरिंग वगैरह करनी शुरू कर दी, यानी कि स्थायी मतलब एक परमानेंट सेटलमेंट जो है वो रहने की एस्टेब्लिश करनी शुरू कर दी इंसान ने, ठीक है। चूल्हे का कॉन्सेप्ट अभी इतना उनका क्लियर नहीं था। तो देखिए ये रहा आपका नागार्जुन कोंडा, ठीक है, ये है चोपानी मांडो। चोपानी मांडो कहाँ है आपका? बेलन वैली में ही है चोपानी मांडो। ये चोपानी मांडो, उसके अलावा देखिए और यहाँ पर और भी हैं, ठीक है, बाशोर है, ठीक है, उसके अलावा लेखाइमा, ये जो ये जो साइट्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। इन सभी साइट्स में नियोलिथिक की जब बात करेंगे तब वहां पर आपको इन बाकी सारी स्लाइड्स को भी दिखाऊंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और ये देखा, ये रहा आपका लाहंगनाज, कहां पर? गुजरात में। ये आपका राजस्थान वाली साइट। अब बात करते हैं नियोलिथिक एज की। सो मिजोलिथिक से नियोलिथ, मिजोलिथिक क्या है? ट्रांजिशनल फेज है। गर्मी बढ़ने की वजह से इंसान ने domestication of plant and animal किया। और नियोलिथिक आते आते, नियोलिथिक एज हमने कब कहा? जब इंसान पूरी तरह डोमेस्टिकेशन कर चुका था प्लांट और एनिमल्स का, और एग्रीकल्चर पे जो है वो इंसान की इकोनॉमी और इंसान की इकोनॉमी एग्रीकल्चर पे ज्यादा आधारित हो गई। हंटिंग गैदरिंग कर रहा है इंसान लेकिन कम कर रहा है, ठीक है, वो उसका साइड बिजनेस बन गया हंटिंग गैदरिंग।
Neolithic remains have been found. अब नियोलिथिक रिमेन्स कहां कहां मिले इंडिया में? सबसे पहला point, Kashmir valley, Chirand in Bihar, Belan valley in Uttar Pradesh and several places in Deccan. Deccan में नर्मदा, तापी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये जो रिवर सिस्टम है ना जितने भी, इनके तराई एज वेल एज इनके लोअर हिली एरियाज में हमें नियोलिथिक साइट्स देखने को मिली हैं, ठीक है। लेकिन उसके अलावा कश्मीर में बुर्ज होम हमें नियोलिथिक साइट देखने को मिलेगी, कश्मीर में आपको दिखाऊंगा। चिरांद बिहार में बेलन वैली, ठीक है, नियोलिथिक साइट्स देखने को मिली हैं। Major sites in South India are Maski, Brahmagiri, Hallur, Kodekal in Karnataka, Paiyampalli in Tamil Nadu, Utnoor in Andhra Pradesh. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे मैप में भी दिखाऊंगा। उसके अलावा Mehrgarh located on banks of river Bolan in Kochi plain in Balochistan is a Neolithic site. और ये जो मेहरगढ़ है ना, इसको कहा जाता था कि मेहरगढ़ में अर्लीस्ट एविडेंस है किसके, कल्टीवेशन के। लेकिन इसको कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए मैंने अभी आपको एक राजस्थान की साइट बताई थी कि वहां से अर्लीस्ट एविडेंस मिले हैं किसके, इंडिया में कल्टीवेशन के अर्लीस्ट एविडेंस वहां से मिले हैं, ठीक है। उसके अलावा बेलन वैली के रीजन में भी कहा जाता है कि अर्लीस्ट एविडेंस वहां पर है, लेकिन नहीं, बेलन जो उत्तर प्रदेश वाली बेलन वैली है ना, यहाँ की कुछ साइट में भी बोला जाता है कि अर्लीस्ट एविडेंस एग्रीकल्चर के वहां से मिले, लेकिन नहीं, राजस्थान से मिले अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है। तो आइए अब देखते हैं ये मैप में कहाँ कहाँ है। तो देखिए कश्मीर में बुर्ज होम, ठीक है, ये आपका मेहरगढ़ आपको नजर आ रहा है, ठीक है। उसके अलावा दक्षिण भारत में देखिए बहुत सारी, बिहार में चिरांद नजर आ रहा है आपको, बारूदी नजर आ रहा है आपको उड़ीसा वाले एरिया में, कुछ नजर आ रहा है उड़ीसा वाले एरिया में। और ये नॉर्थ ईस्ट में जो गारो की पहाड़ियां हैं यहां पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सरुतराल, बहुत इंपॉर्टेंट साइट, ठीक है। उसके अलावा दक्षिण भारत में देखिएगा नागार्जुन कोंडा, ये कोडेकल, मस्की, ठीक है। उसके अलावा पल्लवय, ब्रह्मगिरी, हल्लूर, ये सारी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं नियोलिथिक। और ये मैप भी आपको जो मैं पीडीएफ दूंगा उसमें मिल जाएगा, उसमें आप आराम से पढ़िएगा इस मैप को देखकर, ठीक है। सारी साइट्स देखिए, मतलब कश्मीर वाली सारी साइट्स आपको नजर आएंगी यहाँ पर। चली गई है ये बुर्ज होम है श्रीनगर में। तो ये क्या है देखिए, एक्सकवेटेड नियोलिथिक साइट और मॉडर्न टाउन्स, उनके आसपास मॉडर्न टाउन्स कौन कौन से हैं। तो बुर्ज होम के नजदीक श्रीनगर है, ठीक है। तो ये मैप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं कि नियोलिथिक जो एज है उसमें इंसान का जीवन कैसा था। The Neolithic age is characterised by the practice of agriculture. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको पहले ही बताया। नियोलिथिक की कैरेक्टरिस्टिक क्या है? Agriculture, domestication of animals, settled life, domestication of animals, polishing of stone tools and manufacturing pottery. Next चीज, अब देखिए, अब इंसान खेती कर रहा है तो जो अनाज उगेगा उसको कहां रखेगा? बर्तन में रखेगा ना। सो दैट मीन्स यहां पर पॉटरी डेवलप होने लगी और धीरे धीरे जो पॉटर्स व्हील है वो हमें नियोलिथिक से चालकोलिथिक पीरियड के बीच में डेवलप होता हुआ नजर आएगा। ठीक है, the main cultivated plants were wheat, barley, rice and millets. Rice cultivation was extensive in eastern India. Eastern India में राइस कल्टीवेशन क्योंकि पानी जो है वो वहां पर अबंडेंस में अवेलेबल। डोमेस्टिकेशन ऑफ शीप, जानवरों में क्या क्या डोमेस्टिकेट है? Goat, cattle was widely prevalent, cattle were used for cultivation and for transportation. So गाय, बैल, भैंस, झोटे, इनका इस्तेमाल जो है वो कल्टीवेशन के लिए भी किया गया, ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी किया गया और मीट के लिए भी किया गया। The practice of cultivation and domestication made way for emergence of village communities based on sedentary life. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो ये सारे पॉइंट मैं आपको समझा चुका हूँ नियोलिथिक के। वैसे खेती किस किस चीज की हुई, खेती कहाँ कहाँ हुई, जहां जहां साइट्स मिली है वहां ऑब्वियसली खेती हुई है। और उसके अलावा सीडेंट्री लाइफ शुरू कर दी है और सीडेंट्री लाइफ डेवलप कर दी है, दैट मीन समाज डेवलप हो गया। समाज डेवलप हो गया तो अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ सेटलमेंट क्या है इंडिया में? विलेज सेटलमेंट्स। तो हमें विलेज जो है वो सबसे पहले किस में डेवलप होते हुए नजर आए हैं? नियोलिथिक में। ठीक है, आगे देखिए, besides agriculture hunting and fishing were also done. So hunting gathering छोड़ी नहीं गई है। ठीक है, the presence of mud brick huts and stone pit dwelling at various sites indicated the presence of villages. हमें कैसे पता कि विलेजेस हैं? तो हमें परमानेंट जो है वो परमानेंट घर देखने को मिले हैं किसके? कच्ची ईंटों के। उसके अलावा हमें पिट होम्स देखने को मिले हैं बुर्ज होम कश्मीर में। ठीक है, पिट ड्वेलिंग भी देखने को मिली है। The stone tools were polished, polished, showing a significant improvement in technology of making tools and other equipments. Polished axes were found to be more effective tools for hunting and cutting trees. अब देखिए, अब ना यहाँ पर मीजोलिथिक से पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक में टूल में क्या बदलाव आया कि मीजोलिथिक टूल्स वर माइक्रोलिथिक, छोटे टूल्स थे। मीजोलिथिक से नियोलिथिक टूल में क्या बदलाव आया? So Neolithic tools were polished. अब पॉलिश का मतलब ये नहीं है कि जैसे हमने जूते, चमड़े के जूते हम पॉलिश कर लेते हैं, नहीं, पॉलिश का मतलब ये है कि उनकी जो एजेस हैं वो बहुत बारीक बनाई गई हैं। यानी कि देखिए यहां पर कहीं मैंने आपको टूल दिखाए हैं बना के, ठीक है, देखिएगा।
यहां पर कहीं टूल्स की स्लाइड थी एक, एक सेकेंड, यस ये देखिए, तो ये है पॉलिश्ड टूल्स, देख रहे हैं आप, इनकी साइड्स जो हैं वो इनको शार्प किया गया है, इनकी साइड्स को शार्प किया गया है। दीज आर पॉलिश्ड टूल्स, इसलिए इनको पॉलिश्ड कहा जाता है, इनकी साइड्स को शार्प किया जा रहा है। देख रहे हैं आप, एग्जैक्ट जैसे कि लोहे, ऐसा ऐसा लग रहा है कि जैसे कि ये लोहे के ही हैं, but these are stone tools, तो ये हैं पॉलिश्ड टूल्स। ऑलराइट, तो where were we, we were Mesolith, हम नियोलिथिक लाइफ को एक्सप्लोर कर रहे थे कि कैसी है, ठीक है। सो पॉलिश्ड टूल्स बने, दैट मीन्स अब इंसान ने जंगल की कटाई करना शुरू किया। खेती करने के लिए भूमि चाहिए ना, जंगल लगा हुआ है जंगल की कटाई करने के लिए, इसीलिए गंगा के मैदान की कटाई नहीं हो सकी, क्योंकि वहां के जो जंगल हैं वो बहुत घने, बहुत मोटे मोटे तने वाले पेड़, और पत्थर की कुल्हाड़ियों से वो कटेंगे नहीं। तो इसीलिए जो नर्मदा वैली के आसपास के जो जंगल हैं, दक्षिण दक्कन भारत के जो जंगल हैं, पतले पतले तने वाले जो पेड़ हैं, उनको काटने में सक्षम रह सका इंसान, ठीक है। The Neolithic tools, next point देखिएगा, ये वाला पॉइंट पढ़ रहे हैं हम। The Neolithic tools have been found from Garo hills of Assam. Tools made of bronze were also found in Chirand in Bihar and Burzahom in Kashmir. तो अब देखिए यहां पर नियोलिथिक से मेटल एज में ट्रांसफॉर्मेशन, अगला जो अगला, अगला जो चेंज या बदलाव आया है वो नियोलिथिक से मेटल एज में चेंज किया गया, चेंज आया है, ठीक है। सो नियोलिथिक से मेटल एज में कौन सा ब्रॉन्ज मेटल यूज करना शुरू हुआ, और कौन सी नियोलिथिक साइट में मेटल टूल्स मिले हैं, तो Chirand in Bihar and Burzahom in Kashmir से हमें मेटल टूल्स भी देखने को मिले। बहुत important point. Major Neolithic sites कहां कहां है? Northern spurs of Vindhyas in Mirzapur and Allahabad district of Uttar Pradesh, तो ये इंपॉर्टेंट है ही, आगे मैप में दिखाऊंगा मैं आपको। नॉर्दर्न स्पर ऑफ यानी कि जो बेलन वैली वाला पूरा रीजन है यहां पर, उसके अलावा उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर इलाहाबाद वाला रीजन, ये बेलन वैली से लगता हुआ ही रीजन है, ठीक है। उसके अलावा Koldihwa, Mehrgarh in Allahabad district are also known for the cultivation of rice, while in Burzahom of Kashmir buying domesticated burying, not buying but burying domesticated dogs with their masters was prevalent. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। कोल्डीवा बेलन वैली के एक्सटेंशन में एक ऐसी साइट है उत्तर प्रदेश में जिसको काफी लंबे समय, काफी कुछ सालों तक, अभी रिसेंटली कुछ सालों तक माना जाता था कि सबसे पहला मेहरगढ़ से भी पहला जो है वो कल्टीवेशन का एविडेंस हमें कोल्डीवा से देखने को मिला है, क्योंकि चावल यहां पर कल्टीवेट हुआ है, ठीक है। लेकिन अब एक नई राजस्थान वाली साइट है, वहां पर पता चला है हमें कि उधर सबसे पहला कल्टीवेशन हुआ है मीजोलिथिक पीरियड में, ठीक है। उसके अलावा कश्मीर में बुर्जहोम में इंसानों के साथ कुत्तों को दफनाया गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
The houses were built of mud bricks. Mud bricks का इस्तेमाल जो है वो इंसानों ने नियोलिथिक में शुरू कर दिया। अभी पक्की ईंटें नहीं है, मड ब्रिक्स हैं। Pottery was done with the help of wheels and these were used to store grain as well as for cooking. तो साढ़े चार से साढ़े पाँच, आप मान के चलिए लगभग पाँच हजार बीसी के आसपास इंसान ने पॉटर्स व्हील को डेवलप कर लिया नियोलिथिक पीरियड में, और इंसान ने जो है वो पॉटरी करनी शुरू कर दी। क्यों? क्योंकि जो अनाज उगाया उसको स्टोर करके भी तो रखना है, ठीक है। लार्ज, अब किस तरह की pottery? Large urns were used as coffins for the burial of dead along with goods. This tells about their belief in life after death. तो पॉट बरियल हमें देखने को मिला है कहां पर? गुजरात में हमें पॉट बरियल देखने को मिला है, ठीक है। और भी अन्य कई साइट्स हैं जहां पर हमें पॉट बरियल्स देखने को मिला है, और उन बड़े-बड़े पॉट्स बनाए जाते थे, उसमें इंसान को डाल दिया जाता था और इंसान की जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें उसको मृत की ज़रूरत की चीज़ें डाल दी जाती थी, इस विश्वास से कि आफ्टर लाइफ है और आफ्टर लाइफ में उस मृत के ये काम आएंगी चीज़ें, ठीक है, डेड पर्सन की वो चीज़ें काम आएंगी। नेक्स्ट देखिएगा, उसके अलावा टेराकोटा फिगरिन्स, नेक्स्ट क्वालिटी आएगी आपकी, नेक्स्ट जो है वो, अ, फीचर आएगा terracotta of mother goddesses, serpent etcetera tell us about their religious beliefs. तो ये बहुत ना हाईली स्पेकुलेटिव है कि वो मदर गॉडेस थी है या नहीं है, ठीक है। और ये नियोलिथिक साइट्स में ना एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, अभी भी इतिहासकारों में डिस्प्यूट है कि मदर गॉडेस की फिगरिन्स वो हैं या नहीं, या वो ऐसा तो नहीं है कि वो चालकोलिथिक या हड़प्पन कल्चर के एलिमेंट्स हैं। क्योंकि देखिए हड़प्पन कल्चर आपका 2500 से 1700 तक आपको देखने को मिलेगा हड़प्पन कल्चर, ठीक है। लेकिन कहीं-कहीं भारत में ऐसी साइट्स हैं जहां पर 1000 बीसी तक भी नियोलिथिक साइट्स देखने को मिलेंगी दक्षिण भारत में, ठीक है। सो हड़प्पन कल्चर में हमें मूर्तियां देखने को मिली हैं, ठीक है, टेरा, टेराकोटा की, मदर फिगर की, मदर गॉडेस की। तो हो सकता है कि ये धीरे-धीरे ट्रांसपोर्ट, ट्रेड वगैरह होती हुई नियोलिथिक साइट्स तक पहुंची हो, लेकिन ये मैं बोल रहा हूं जैसे कि स्पेकुलेशन अभी भी बना हुआ है, इस पर रिसर्च चल रही है अभी। उसके अलावा बार्टर सिस्टम, इकोनॉमी कैसे चल रही थी? Barter system, because there was no currency. Currency हमें जनपद पीरियड से डेवलप होती हुई नजर आई है। Was in existence and the external contact with chalcolithic cultures was also possibility. तो मैंने बोला ना 1000 भारत में, दक्षिण भारत की कुछ ऐसी साइट्स है वहां पर 1000 बीसी तक नियोलिथिक पीरियड चलता रहा। इसी सेम समय मत, अ, जो महाराष्ट्र वाला रीजन है वहां पर चालकोलिथिक पीरियड चल रहा है। इसी सेम समय में गंगा के मैदान वाले एरिया में आयरन एज शुरू हो गई है।
ठीक है। सो ये आयरन एज, ये ओवरलैपिंग है, समझ रहे हैं आप, ओवरलैपिंग चल रहा है यहाँ पर एजेस का, तो उनका आपस में ट्रेड भी होता होगा। तो नियोलिथिक लोग चालकोलिथिक लोगों से ट्रेड करते होंगे, चालकोलिथिक मेटल एज वाले लोगों से ट्रेड करते होंगे। तो आप मान सकते हैं चालकोलिथिक बेसिकली ये भी ट्रांजिशनल ग्रुप में ही काम कर रहे हैं। खैर चालकोलिथिक में मैप दिखाऊंगा आपको मैं, आपको समझ आ जाएगा क्या कहना चाह रहा हूं मैं। This age was marked by absence of microliths, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्या नियोलिथिक पीरियड में माइक्रोलिथ्स अवेलेबल थे? तो जवाब रहेगा नहीं। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट आता है आपकी मेटल एज शुरू हो जाती है, यानी कि चालकोलिथिक एज। ठीक है, चालकोलिथिक एज का मतलब अब इंसान ने धीरे धीरे पत्थरों से मेटल की तरफ शिफ्ट करना शुरू किया, और पहला बड़ी मात्रा में यूज करने वाला मेटल कौन सा था आपका? ब्रॉन्ज या कह लीजिए कॉपर। ठीक है, चालकोलिथिक एज या copper stone follows the Neolithic age, characterized by presence of copper, bronze and stone tools. Characteristic क्या है? As the name suggest, metal as well as stone tool है। तो समझ रहे हैं आप, ट्रांजिशन है ये, स्टोन एज से मेटल एज के बीच में जो ट्रांजिशनल फेज है वो ऑब्वियसली एक ऐसा फेज होगा जिसमें मेटल और स्टोन दोनों के टूल्स यूज हो रहे होंगे। That is our chalcolithic age, है ना। Some microlithic tools were also used as essential items. People began to travel long distances to obtain metal ores. अब देखिए, भारत में मेटल ओर्स सर्टेन साइट्स पे ही मिल रहा है, तो मान लीजिए अगर दक्षिण भारत का कोई व्यक्ति है, उसको अगर मेटल चाहिए तो उसको वेस्टर्न इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में जाना पड़ेगा मेटल लाने के लिए। ठीक है, in this way the chalcolithic culture spread throughout the India, specially the river valleys. The river valleys of the Godavari, Krishna, Tungabhadra, Pennar and Kaveri in South, South India were inhabited by farming communities, farming communities during this time. So दक्षिण भारत की मैंने आपको बताई, ये जो गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा, कावेरी जो रिवर सिस्टम है, अबंडेंस में रिसोर्सेज अवेलेबल है यहाँ पर, तो ऑब्वियसली यहाँ पर हमें नियोलिथिक साइट्स भी बहुत भरकर देखने को मिली, मीजोलिथिक भी और अब चालकोलिथिक साइट्स भी ऑब्वियसली। ठीक है, so these are chalcolithic sites in India. लेकिन चालकोलिथिक साइट में इंसान ने, जैसे मैंने कहा ना कि मास माइग्रेशन किया इंसान ने, तो यहां पर हमें देखिए हर जगह जोधपुर, गणेश्वर, उसके अलावा बलथाल, आहार, ईरान, नवादा तोली, ठीक है, यहां पर देखिए दाइमाबाद, बहुत इंपॉर्टेंट साइट है दाइमाबाद। क्यों? क्योंकि देखिए चालकोलिथिक पीरियड जब चल रहा था ना, तो धीरे धीरे हड़प्पा में ब्रॉन्ज एज आई, यानी कि हड़प्पन सिविलाइजेशन ब्रॉन्ज एज आई, और दक्षिण भारत में नियोलिथिक चल रहा है। तो दक्षिण भारत में खासतौर पर नीलगिरी वाला पहाड़ी, यहां पर नियोलिथिक चल रहा है। तो ये जो बीच का एरिया है ना, यहां पर ब्रॉन्ज और स्टोन दोनों टूल्स यूज हो रहे हैं। ये और यहां पर देखिए स्टोन एज चल रहा है, बीच का जो एरिया है ब्रॉन्ज और स्टोन दोनों यूज हो रहे हैं। तो ये जो बीच का एरिया है यहां पर इसीलिए हमें चालकोलिथिक जो है वो सेटलमेंट्स ज्यादा देखने को मिली है, ठीक है। मेहरगढ़ में चालकोलिथिक सेटलमेंट देखने को मिली है। तो ये मैप आपको जो मैं पीडीएफ दूंगा, इस मैप को जो है वो आप डिटेल में स्टडी कीजिएगा। आगे देखिए, लाइफ इन मेटल एज। अब मेटल एज में या चालकोलिथिक एज में इंसान का जीवन कैसा था ये भी समझ लेते हैं। Evidence suggests that the use of metals in the beginning was not that prevalent, but copper and bronze artifacts have been found by the end of second millennium BC. अब देखिए, इंसान को पत्थर के बारे में पता था, नॉट पत्थर लेकिन मेटल के बारे में पता था, लेकिन उस मेटल को, मेटल के ओर से मेटल एक्सट्रैक्ट करके टूल्स बनाने की टेक्नोलॉजी अभी तक उसने डेवलप नहीं करी थी। तो वो मेटल को पत्थर की तरह ही इस्तेमाल कर रहा था और बहुत क्रूड फॉर्म में कॉपर को इस्तेमाल कर रहा था, ठीक है। द हाउसेज, तो सबसे पहले तो मेटल किस तरह यूज होता था, पहला पॉइंट आ गया। दूसरा, हाउस के बारे में बात करें चालकोलिथिक, तो houses were usually circular और rectangular having only one room, but multi room houses have been also found from Imam Gaon. बहुत इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट है इमाम गांव। प्रॉपर यहां पर विलेजेस मिले हैं, पॉटरी यहां पर प्रॉपर मिली है, ठीक है। Imam Gaon has also yielded evidences of a pit house, circular on plan with post holes and periphery. बहुत इंपॉर्टेंट, इमाम गांव में पिट होम भी मिला है हमें। People of Chalcolithic age practised farming, hunting and fishing. Characteristic क्या है? इकोनॉमिक कैरेक्टरिस्टिक फार्मिंग तो है ही क्योंकि नियोलिथिक से आगे बढ़ गई है, तो डोमेस्टिकेशन है एनिमल्स और प्लांट्स का, ठीक है। A wide variety of crops like wheat, bajra, jowar, millets, ragi, green peas, lentils, green gram, black gram, bleak gram etcetera. तो यानी कि दलहन, पल्सेस उगानी, दालें उगानी शुरू करी गई। अनाज तो उग ही रहा है, मोटा अनाज भी उग रहा है, ठीक है, यानी कि गेहूं, बाजरा, जौ, बार्ली वगैरह, वीट, राइस, ये सारी चीजें उगाई जा रही हैं। ये देखिए, ये आ गया आपका इमाम गांव अर्ली विलेजेस में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। सो इमाम गांव वाला रीजन है यहाँ पर। Life in metal age, next point देखिएगा, barley was the chief crop grown by people of Chalcolithic age. क्यों है बार्ले चीफ क्रॉप? क्योंकि अभी भी चालकोलिथिक एज के जो लोग हैं वो कहाँ रह रहे हैं? नदी तराई के प्लेन में उन्होंने एंटर नहीं किया, क्योंकि प्लेन में घने जंगल हैं और घने जंगल को काटने के लिए लोहे की कुल्हाड़ी आई, ठीक है। तो जब तक लोहे की कुल्हाड़ी नहीं आई तब तक जौ उगता रहा, क्योंकि जौ जो है वो प्लेन में नहीं उगता, थोड़ा तराई के क्षेत्र में उगता है, थोड़ी सी ढलान वाले एरिया में, ठीक है। रिलेटिवली थोड़ा सा ठंडा माहौल चाहिए होता है बारले के लिए, ठीक है। तो इसीलिए बारले उनकी चीफ जो है वो फसल रही। Obviously people reared cattle, sheep, goat, buffalo and pigs for food.
एनिमल डोमेस्टिकेशन, ठीक है। Most striking feature of this age is wheel made by made pottery decorated with intricate geometric designs in black pigment with various floral, vegetal and faunal motifs. Handmade pottery was also present. अब देखिए यहां पर wheel made pottery और not just plain wheel made pottery but उस पे जो है वो डिजाइन्स भी, डिजाइन के मोटिव क्या क्या, मोटिव मतलब, अ, फूल पत्ती बनाई हुई है या इस तरह के ज्योमेट्रिकल पैटर्न बनाए हुए हैं या इस तरह फूल पत्ती बनाई हुई है, है ना, या जानवर बनाए हुए हैं, तो कई तरह के मोटिव्स जो है वो देखने को मिलते थे, ठीक है। The black and red ware first appear during this age, बहुत important, black and red ware pottery. Black and red ware आपने देखा ना, जो लाल घड़ा होता है उसके ऊपर काले रंग की डिजाइन जो बनाई होती है, that is black and red ware pottery, ठीक है। वो सबसे पहले हमें चालकोलिथिक पीरियड में नजर आई है। The excavation of copper beads, bangles and anklets from these sites show the people were fond of ornaments. Metal use करना आ गया, अब मेटल से ऑर्नामेंट्स बनाने शुरू कर दिए, तो बीड्स, एंकलेट्स बोथ ऑफ, uh, मतलब रिस्ट और पैरों के भी, ठीक है, मतलब रिस्ट के वो हो गए ब्रेसलेट्स और एंकल्स के हो गए एंकलेट्स। उसके अलावा ऑर्नामेंट्स, अन्य जितने भी तरह के ऑर्नामेंट्स पहने जा सकते थे शरीर पर, वो हमें मिले हैं चालकोलिथिक साइट से। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अब बरियल प्रैक्टिस के बारे में देखते हैं, ये पॉइंट आ गया बरियल प्रैक्टिस का। The dead was buried in big earthen urns, बहुत इंपॉर्टेंट। बड़े बड़े मिट्टी के अर्न्स बनाए जाते थे, उसमें जो है वो डेड को डालकर उसकी जरूरत के सामान डालकर दफना दिया जाता था, ठीक है, इन द हैबिटेटेड एरिया और घर के आसपास ही। अब ये घर के आसपास दफना, दफनाने की प्रैक्टिस क्यों थी? क्योंकि जंगली जानवर खोद कर खा जाया करते थे, तो अपने मृतकों की लाशों को प्रोटेक्ट किया जा सके कैनिबलिज्म से भी, एज वेल एज जंगली जानवर ना खोद के खा जाएं। Sometimes the feet of dead were chopped off to prevent them from returning to the world. ये एक बहुत इंटरेस्टिंग जो है वो एविडेंस मिला है। मृतकों के पैर तोड़ दिए जाते थे, या तो तोड़ दिए जाते थे या तो काट दिए जाते थे, ताकि वो फिर से रिजरेक्ट ना हो जाएं, और अगर हो भी तो चल ना पाए, ठीक है। People used to worship mother goddess as female figurines made of clay have been found at Inamgaon and Nevasa. दोनों महाराष्ट्र में है ये। नेवासा और इमाम गांव में हमें फीमेल फिगरिन्स देखने को मिली है। दैट मीन्स उनकी रिलीजियस प्रैक्टिस का पॉइंट आ गया, ये, ये बरियल प्रैक्टिस का पॉइंट आ गया, ये रिलीजियस प्रैक्टिस का पॉइंट आ गया। तो इन पॉइंट्स में इनकी हेडिंग्स मैंने लिखी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं और आप जो नोट्स बनाएंगे उसमें हेडिंग्स लिखेंगे, ठीक है। There was also the practice of worshipping fertility cult, यानी जैसे प्रेजेंट डे में लिंग और योनि की पूजा की जाती थी, मतलब धीरे धीरे जो ब्राह्मणी कल्चर है उसमें डेवलप हुआ लिंग और योनि की पूजा। Similarly fertility, not just of female fertility, लेकिन जमीन की, भूमि की फर्टिलिटी की भी पूजा की जाती है, not just in Indian indigenous cultures but Farsi में भी, अरेबियन कल्चर में भी जो है वो फर्टिलिटी को पूजा जाता है। तो कई ट्राइबल कल्चर्स में फर्टिलिटी को पूजा जाता है, राइट। एएसआई, एएसआई क्या है? Archaeological survey of India has found artefacts including a chariot dating back to pre iron bronze age at Sanauli Uttar Pradesh. ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये रिसेंट फाइंडिंग है। सनौली उत्तर प्रदेश में एक चैरियट मिला है, एक रथ मिला है जो कि आयरन एज यानी आयरन्स, जो सपोजिटली जो थ्योरी है आयरन्स, आयरन्स के आने की और वो अपने साथ चैरियट्स लेके आए, उनके आने से पहले का चैरियट जो है वो भारत में मिला है। कहां पर? सनौली उत्तर प्रदेश में। तो ये सवाल तो आप मान के चलिए कि इसकी पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर UPSC में नहीं पूछा गया तो अन्य किसी भी एग्जामिनेशन में ये सवाल तो पूछा जा सकता है, क्योंकि ये करंट अफेयर से रिलेटेड है। ठीक है, तो इस तरह के जो रिसेंट फाइंडिंग वाले जो क्वेश्चंस हैं ये भी मैं आपके ऐड करता रहूंगा। ठीक है, आगे देखिए, the relics excavated from eight burial sites include remnants of chariot. कहां की बात चल रही है? अब ये सनौली की बात चल रही है। यहां पर एट बरियल साइट्स मिली हैं, उसमें क्या मिले हैं? चैरियट यानी कि रथ के रेमिनेंट मिले हैं, और फोर कॉपर एंटीने, उसके अलावा स्वॉर्ड्स वेपन मिले हैं। देखिए स्वॉर्ड्स मिले हैं, कॉपर के क्राउन मिले हैं, ताज मिले हैं, ग्रे वेयर पॉटरी मिली है यानी कि आग में पकाई हुई पॉटरी मिली है, wheels some without spokes, without spoke wheel यानी कि सॉलिड व्हील्स मिले हैं, ऑर्नामेंट्स मिले हैं कॉपर के, helmets, shields, two daggers, seven channel like object and human remains. तो दैट मीन्स ये हमें सैनिक मिले हैं या किसी तरह की जो है वो वॉरिंग ट्राइब के एविडेंसेस मिले हैं। ऐसी ट्राइब है जो कि लड़ना जानती थी क्योंकि हथियार मिले हैं हमें। सो, और आसपास की खुदाई की जाए तो और भी ऐसी हो सकता है कि कितने इलाके में फैली हो वो पूरी की पूरी ट्राइब, तो कई सारे एविडेंसेस मिल सकते हैं। कोशिश चल रही है अभी खुदाई करने की। समस्या भारत के साथ ये है क्योंकि बहुत ज़्यादा लैंड जो है ना वो प्राइवेटली ओन्ड है, लोगों द्वारा ओन्ड है, तो लोग अपनी अपनी ज़मीन पर खुदाई करने क्यों देंगे एएसआई को? ठीक है, तो जो गवर्नमेंट या पुरानी जो बिल्डिंग्स हैं या जो गवर्नमेंट हेल्ड जो भूमि है वहीं पर ही जो है वो खुदाई कर ली जाती है मोस्टली। ठीक है, लास्ट में आती है हमारी iron age. So chalcolithic was a transitional phase और फिर उसके बाद शुरू होती है हमारी आयरन एज। ब्रॉन्ज एज पर नहीं आएंगे क्योंकि ब्रॉन्ज एज पढ़ाऊंगा आपको मैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में। The Chalcolithic age is followed by Iron Age. There is a frequent mention of Iron Age in Vedas. So Iron Age की जानकारी हमें वेदों में मिलती है। दैट मीन्स आयरन एज के समय हमारे पास लिटरेरी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। आयरन एज की शुरुआत आप मान के चलिए एक हजार बीसी से। ठीक है।
The iron age of southern peninsula is often related to megalithic burials. अब सदर्न पेनिनसुला की जो आयरन एज है उसको जोड़ा जाता है मेगालिथिक बरियल। मेगालिथिक बरियल क्या है? मेगा बड़ा, लिथ, लिथोस पत्थर, तो बड़े पत्थर का बरियल, यानी कि अपने जो भी आपका डेड है, जो भी आपका परिवार का मृतक है, उसकी, उसको जहां भी आपने दफनाया उसके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर रख दिया। अब वो बड़ा सा पत्थर अपने मृतक की याद में रखा हो, आपने उनकी इज्जत करने के लिए रखा हो, या मोस्टली उसका जो प्रैक्टिकल पर्पस है वो तो यही बनता है कि उसकी लाश को जंगली जानवर खोद कर खा ना जाए, ठीक है। लेकिन हमें दक्षिण भारत में आयरन एज के साथ साथ मेगालिथिक कल्चर भी देखने को मिले। The burial pits were covered with large stones. Such graves are extensively found in South India. Important megalithic sites कहां कहां पर हैं? हल्लूर, मैंने आपको मैप में दिखाया था ना, मस्की कर्नाटका में, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश में, उसके अलावा अधिछानलूर इन तमिलनाडु। तो ये सभी आपको जो है वो पिछले जो मैंने आपको मैप दिखाए उसमें मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर ही वे देखिए, नागार्जुन कोंडा, अधिछानलूर, मस्की, हल्लूर, यहाँ पर जो है वो क्या मिली है हमें? मेगालिथिक बरियल साइट्स मिली हैं of iron age in southern India, that means after 1000 BC. Black and red pottery, उसके अलावा आयरन एज में और क्या मिला? Iron artefact such as hoes and sickle, small weapons were found in these megalithic burial sites. So iron tools, iron weapons जो है वो हमें मेगालिथिक बरियल साइट में मिले हैं। लेकिन आयरन एज के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे किसमें? ऋग्वैदिक पीरियड में। ब्रॉन्ज एज के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे किसमें हम? इंडस वैली सिविलाइजेशन में। और ये रहा आपका मैप, ठीक है, कौन सा मैप है ये? मेगालिथिक बरियल साइट्स का। और ये यहां पर आज का हमारा पूरा टॉपिक हो जाता है खत्म। सो, आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा Prehistoric period में पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक क्या है। I hope आपको क्लियर हुए होंगे। भारत में पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक साइट्स कहाँ हैं, मैप्स आपको अवेलेबल होंगे पीडीएफ में, और पीडीएफ आपको मिलेगी मेरे Telegram Channel Chauhan underscore sir underscore history में। मेरा Telegram Channel ज्वाइन करें। इसी सेम हैंडल के साथ मैं इंस्टाग्राम पे भी हूं। अगर आप मुझे डीएम करेंगे, जो भी डाउट आप देंगे उस डाउट को मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। जो Telegram Channel पे भी अगर आपके जो भी डाउट्स हैं या टेलीग्राम पे अगर आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो वहां से भी मैं आपके डाउट्स को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। उसके अलावा अगर आप Unacademy का कोई भी कोर्स परचेज कर रहे हैं या आपका साथी जान पहचान वाला कोई भी कोर्स अगर Unacademy का परचेज कर रहा है और अगर आप चाहते हैं कि आप अपने चौहान सर को सपोर्ट करें तो मेरा प्रोमो कोड यूज करिएगा, Chauhan underscore sir underscore history ही मेरा प्रोमो कोड है, इसको यूज कीजिएगा। आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही, लेकिन आपका वो डिस्काउंट मेरे लिए बहुत बेहतरीन सपोर्ट होगा, मेरे लिए मोटिवेशन का कारण बनेगा। सो मेक श्योर कि आप Telegram Channel पर आएं अगर आप पीडीएफ चाहते हैं इस लेक्चर की, पिछले जितने भी लेक्चर्स मैंने लिए हैं, ठीक है, यूट्यूब पे, उसके अलावा आगे आने वाले जितने भी लेक्चर्स हैं सबकी आपको पीडीएफ इस चैनल पर मिल जाएगी।
तो आज के सेशन को मैं यहाँ करता हूँ खत्म। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। अगर समझ आया है और अगर आपने लास्ट तक देख लिया है, अगर आप मेरे रेगुलर फॉलोअर्स हैं तो आपको आदत होगी लंबे सेशंस देखने की। तो मैं यही चाहता हूँ लंबे लंबे सेशंस हम करें और आप जो है वो डिटेल में समझ जाएं, क्योंकि एक बार आपने क्लास में पढ़ लिया, उसके बाद स्पेशल सेशंस में जो स्पेशल क्लासेस लूंगा Unacademy की वेब एप्लीकेशन पर, उन स्पेशल क्लासेस में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से 2020 तक के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चंस जो मैं करवाऊंगा, उसकी मदद से मैं आपकी प्री की इतनी बेहतरीन तैयारी कर दूंगा। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं पचहत्तर परसेंट सवाल आपके सही करवा के दूंगा इस बार प्री में, ठीक है। पचहत्तर परसेंट से कम होंगे ही नहीं सवाल आपके सही, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं करता हूं खत्म, मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। चैन-, मेरे Telegram Channel पर जाकर पीडीएफ जरूर ले लीजिएगा, और अगर आप इंस्टा पे मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो सेम हैंडल से Chauhan underscore sir underscore history पे इंस्टा पे भी मैं अवेलेबल हूँ, ठीक है। So have a nice day, take care.